हेलो बच्चों, हैप्पी होली, क्या हालचाल?
Happy Holi happy Holi.
Happy Holi happy Holi happy Holi.
Happy Holi happy
Happy Diwali.
Movement है ना वो मूवमेंट है भाई मूवमेंट
इनको इनको खाने का नहीं दिया इसलिए वो गड़बड़ कर रही है।
क्या आपको हमारी आवाज आ रही है एकदम बढ़िया से?
और क्या आपको रंगीन चेहरे दिखाई दे रहे हैं क्या?
दिखाई दे रहे हैं ये।
अभी ये गुजिया खा लेते हैं सर।
अच्छा। अच्छा ये लोग भी खा रहे होंगे ना सर?
चलो, तो जैसे आपने देख ही लिया टाइटल, लक्ष्य का लॉन्च है आज, है ना।
बहुत बढ़िया।
फैकल्टी ऑलरेडी रिवील हो चुकी है सारी, है ना। रिवील वीडियो बच्चों ने देख ही ली है।
और संयम सर के जो राइट में खड़े हैं वो lakshya JEE के टीचर हैं और जो लेफ़्ट में खड़े हैं वो lakshya neet के हैं। <laughs> ये आदमी कहीं का नहीं रहा।
तुम्हारे पास माइक नहीं है ना बहुत बढ़िया कुछ नहीं जा रहा उधर नहीं जा रही।
नहीं, आवाज़ नहीं
नहीं नहीं, जा रही है, जा रही है, जा रही
जा रही है? बहुत बढ़िया।
जा रही है जा रही है।
है, जा रही है।
एक एक होगा ना मैम के पास दो है ना।
वो रहा वो वो सामने रखा।
वॉइस ओपी हैप्पी बर्थडे कह रहे हैं।
हैप्पी होना चाहिए तो उसका आगे कुछ भी।
बस मनाना मनाना हाँ कुछ भी लगा।
दिवाली birthday Anniversary
चलो, wish you a very happy Holi.
Happy new year to all of you ठीक है। नया साल आप सबको मुबारक हो।
हाँ इनका साल तो सर ऑफिशियली एकेडमिक कैलेंडर तभी शुरू
हाँ हाँ, आप लोगों का एकेडमिक कैलेंडर शुरू हो रहा है उसके लिए हैप्पी न्यू ईयर आप सबको ठीक है। जो न्यू ईयर रेजोल्यूशन बनाएँगे बनाएँगे आप लोग वो इकतीस दिसंबर वाले ना रखना बस इतना ख्याल रखना नहीं तो जहाँ इलेवेंथ वेस्टेड है वहाँ पर इलेवेंथ की जगह ट्वेल्थ वेस्टेड होने लगेगा बस वो मत करना बाकी सब संभाल लेंगे हम।
बहुत बढ़िया।
हम्म और जिन भी बच्चों की इलेवेंथ बर्बाद हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है भाई, लक्ष्य में आपको इलेवेंथ का रिवीजन भी मिलेगा, तो बेफिक्र होकर एक अप्रैल से क्लास स्टार्ट होने वाली है lakshya JEE की, lakshya neet की। आओ मचाओ अपनी एग्जाम में, है ना। सारे फैकल्टीज यहाँ पर नहीं है, जो जो अभी आप आए हैं वो तो सारे हैं, दो तीन लोग नहीं हैं, बाकी सब आपको बैच में देखने को मिलेंगे। शुरू करते हैं फिर आज का लॉन्च है सर, लक्ष्य lakshya JEE.
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
सबसे पहले lakshya JEE की बात कर लें। जो भी बच्चे class 12th में हैं और JEE 2025 को टारगेट कर रहे हैं जनवरी में, जिनका भी टारगेट है JEE 2025 का, उनके लिए बारहवीं का भारत का सबसे बेहतरीन, सबसे पावरफुल, सबसे ज्यादा सिलेक्शन देने वाला बैच लॉन्च हो रहा है lakshya JEE 2025। हजारों बच्चे ऑलरेडी इस बैच में आ चुके हैं, है ना। और क्लास स्टार्ट डेट एक अप्रैल है, तो आपकी क्लास शुरू होने वाली है एक अप्रैल से। जिन भी बच्चों को हल्का सा भी डाउट है, है ना, कि सर JEE 2025 निकल पाएगी क्या इस बैच से, तो भाई हजार बच्चे आईआईटी तक पहुँचे हैं इस बैच के थ्रू, है ना सचिन सर।
जी। सर एक तो छोटी सी इंफॉर्मेशन शायद इनके पास कहीं से एक इंफॉर्मेशन और भी पहुँची होगी कि आठ अप्रैल से क्लास स्टार्ट हो रही है तो आठ से नहीं हो रही बेटा फ़र्स्ट अप्रैल से स्टार्ट हो रही है ठीक है? एक चीज़ ये ध्यान रखना और जैसा सर ने बोला हाँ JEE और neet दोनों फ़र्स्ट अप्रैल से बैच स्टार्ट हो रहा है।
हम्म फर्स्ट अप्रैल से JEE और neet दोनों, हाँ एक अप्रैल से क्लास स्टार्ट हो रही है लक्ष्य की।
एक अप्रैल से जैसे कि एमआर सर का रिएक्शन देख पा रहे हैं हम इनको भी लग रहा है आठ अप्रैल से थी। अरे यार सच में फ़र्स्ट अप्रैल से।
एक एक अप्रैल, एक अप्रैल,
नहीं नहीं नहीं, ऐसे थोड़ी होता है। फ़र्स्ट अप्रैल से क्लास स्टार्ट है बेटा बी श्योर अबाउट दैट और दूसरा सर ने बोला कि ये सच में बहुत बड़ा बैच बनता है। और इसके जो एग्जाम्पल्स हैं, सबसे ज़्यादा सिलेक्शंस और इसके एग्जाम्पल्स अभी जो है, वो आईटीज और एनआईटीज में घूम रहे हैं।
सबसे ज़्यादा सिलेक्शन। बिल्कुल।
किसी भी बच्चे से आप मिलोगे तो वो ये बोलेगा, लक्ष्य के स्टूडेंट हैं और हम लोग सेलेक्ट होकर बहुत अच्छी रैंक के साथ यहाँ से निकले हैं। और साथ साथ में जब हम jee की बात करते हैं तो हम बोर्ड्स का भी आपका पूरा ध्यान रखेंगे, वो भी आप अपनी टेंशन हम पे छोड़ सकते हैं।
हम्म। तो भाई jee की most powerful team Lakshya JEE 2025 में आपको दिखेगी, है ना?
वाह।
तो ऑलरेडी बच्चे जानते हैं कौन क्या पढ़ाने वाला है है ना? तो मेन अपन इस बैच में और क्या क्या अपने को मिलने वाला है वो उसके अराउंड डिस्कशन करेंगे।
हाँ वो तो फ़ोटो दिखा के कैरेक्टरिस्टिक एक्सप्लेन अभी करने वाले हैं।
हाँ और एक और चीज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बच्चों का किसी भी तरह का इलेवेंथ का कोई भी टॉपिक, कोई भी चैप्टर मिस हो गया है तो भाई ये जो अभी बीच की गैप है है ना, उसमें भी देख लेना और पूरे साल भर भी आपको इलेवन
नहीं, हम लोग इनको गाइड भी कर देंगे कि आपको ये जो बैच है ना, अर्जुना jee 1.0 और 2.0 आपको फ्री मिल रहा है अलॉन्ग विद दिस बैच और इसको यूज़ कैसे करना है।
फ्री
अभी क्या है, ये एकदम बाहुबली बने हुए बोले, सर, बताओ कौन सा पहाड़ तोड़ना, अभी तोड़ देंगे।
हाँ।
तो वो आप अपनी एनर्जी बचा के रखिए, आपको एक्सप्लेन किया जाएगा कि आपको कब अर्जुना का कौन सा लेक्चर कब देखना है, ठीक है? तो बस हाँ आपको मिल रहा है दैट इज़ वेरी पॉजिटिव कि आपकी इलेवेंथ की आधी चिंता तो इसने दूर कर दी कि आपको ये मिल रहा है।
बिल्कुल। तो इलेवेंथ के ये दोनों बैच अर्जुना 1.0 अर्जुना 2.0 का एक्सेस आपको मिल जाएगा। आप जैसे ही lakshya jee 2025 batch लेंगे, ये दोनों बैच का आपको एक्सेस दे दिया जाएगा और फैकल्टीज आपको बताते रहेंगे कि यार कब कब कौन कौन से चैप्टर आपको करने हैं, क्योंकि आपको पता है jee 2025 में इलेवेंथ भी आएगा, 12th भी आएगा, तो इलेवेंथ भी अपनी साथ में रिवाइज करते हुए चलना 12th के साथ, और आपके टेस्ट में भी जो आपका हर 21 डे में जो टेस्ट भी होगा वहां पे भी इलेवेंथ के टॉपिक आपसे पूछे जाएंगे ताकि आपका इलेवेंथ भी पैरेलल चलता रहे।
ऐसा ऐसा इस बार इस बार इंक्लूड किया क्या? कि जो टेस्ट हो गए उसमें इलेवेंथ के टॉपिक भी पूछे जाएँगे।
करेक्ट। हाँ हाँ
ये तो बहुत जोरदार हो गया। तो मतलब ये अपनी रिवीजन जो है या फिर अपना जो इलेवेंथ वाला करिकुलम है, ये प्लान कर सकते हैं।
बिल्कुल।
वरना रैंडमली सेलेक्ट करते हैं, कोई चैप्टर उठा के पढ़ने ले जाते हैं। तो अब आपको वैसे पढ़ना है जो जो टेस्ट में आने वाला है।
तो हाँ, तो आपकी इलेवेंथ भी पैरेलल रिवाइज हो जाएगी। और कुछ बच्चों को ये भी दिक्कत होगी कि सर इलेवेंथ का रिवीजन कराना है, तो ये पूरी lakshya jee की टीम, lakshya neet की टीम, जैसे ही आपका सिलेबस कंप्लीट होगा,
neet की टीम जैसे ही आपका सिलेबस खत्म होगा, उसके बाद में बेटा आपका इलेवेंथ का रिवीजन होगा।
हाँ।
और वो रिवीजन सिर्फ़ बोलने के लिए है, वो आप ऐसे बोल सकते हो कि हम थोड़ा स्पीड में पूरी इलेवेंथ आपको फिर से पढ़ा रहे होंगे, ठीक है?
हम्म।
तो आप अपनी jee की प्रिपरेशन की टेंशन और neet की प्रिपरेशन की टेंशन बिल्कुल छोड़ दीजिए।
तो हाँ,
बस आपको एक ही काम करना है, आँख बंद करके बैच में आ जाइए, फिर जो आपके टीचर्स बोल रहे हैं,
ब्लाइंडली ब्लाइंडली फॉलो करना है ये टीम को, ये विल मेक श्योर कि भाई आईआईटी तक आप पहुंच जाओ, है ना?
हाँ बहुत बढ़िया।
सही है, बढ़ते हैं आगे। बात करूं मैं lakshya neet की, तो lakshya neet 2025 batch भी ऐप पर आ चुका है, ऑलरेडी हजारों बच्चे ले चुके हैं इस बैच को। इस बैच के साथ भी आपको इलेवेंथ के दोनों BATCHES का एक्सेस मिलेगा, अर्जुना 1.0, अर्जुना 2.0।
यही है।
सर
आइए आओ सर lakshya neet आइए सर सर आइए। मैम मैम प्लीज़
मैम।
हाँ सर, ये ये जो फीचर है ना भाई, सबसे अच्छा टाइम है अभी। अभी जब तक बैच स्टार्ट नहीं हो रहा, पाँच छः दिन बचे हुए, आप सब लोग जाके जो चैप्टर आपका वीक लग रहा है, जो भी आपको लगता है कनेक्टिंग चैप्टर्स हैं और इलेवेंथ में वीकर है, उसको फटाफट जाके कर लो, क्योंकि ये बैच तो फ्री है, फ्री एक्सेस है ना आपके पास।
हम्म।
और इसमें शायद रिवीजन भी चल रहा है कुछ कुछ बैच में, जैसे अर्जुना में मैं भी अभी रिवीजन करा रहा हूँ, तो भाई रिवीजन स्टार्ट होने वाला है, तो आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं।
एक्चुअली Arjuna JEE Arjuna NEET channel पे हम लोगों ने एक सीरीज चलाई थी इलेवेंथ से 12th का ब्रिज कोर्स। वहाँ पे ऑलरेडी आपको एक आइडिया दे दिया कि यार इलेवेंथ के ये ये टॉपिक तो अपने बढ़िया से होने चाहिए 12th शुरू करने के पहले। वो वाले वीडियो कभी नहीं देखे तो यार ये जो अभी बीच के बचे हुए सात आठ दिन है आपकी बैच शुरू होने में, आप जाकर, क्योंकि अभी होली का टाइम है, है ना, तो बढ़िया छुट्टी का टाइम है, इसको यूटिलाइज करो अपनी इलेवेंथ के वो वाले जो one shot Arjuna JEE channel पे, अर्जुना neet चैनल पे, jee वालों के लिए अर्जुना jee पे, neet वालों के लिए अर्जुना neet पर जो कंडक्ट हुए उनको देख लेना, ताकि तुमको 12th की हर एक बात अच्छे से समझ में आए। वैसे ये सारे टीचर एकदम बेसिक से उठाएँगे, है ना, आपको हर एक बात क्लास में ही समझ में आ जाएगी, आपको ब्लाइंडली फॉलो करना है, हर दिन का डीपीपी हर दिन सॉल्व करना। बाकी सर will make sure, क्योंकि इस बैच से डबल डिजिट रैंक आई है, है ना, और भाई हाँ मतलब 180 में से 180 नंबर फिजिक्स में तुम आराम से लेकर आ जाओगे, 180 में से 180 तुम केमिस्ट्री में आराम से लेकर आ जाओगे, और 360 में से 360 बॉटनी जूलॉजी मिलाकर तुम लेकर आ जाओगे इस बैच से।
सिंगल डिजिट भी आ जाएगी जल्दी।
और लेकर आए हैं सैम्यूल, आपके पास वैभव, ऐसे बहुत सारे बच्चों के एग्जाम्पल है जो बच्चे कहते थे यार ऑनलाइन से रैंक नहीं निकलती है, ये भी lakshya neet ने करके दिखाया है। पिछले साल का रिजल्ट आप खोल के देख लो।
बिल्कुल सर। ठीक है, लक्ष्य के बारे में हम बात कर रहे हैं तो दो चार बात मैं बताता हूँ। लक्ष्य इंडिया का सबसे इम्पोर्टेंट और सबसे महँगा बैच है, मतलब आ, सबसे कॉस्टली बैच है सर।
हाँ सब।
मतलब इसमें पैसे के टर्म्स में नहीं, मेहनत के टर्म्स में। इस बैच में जितने डेडिकेशन और डिसिप्लिन से पढ़ाई जाती है, आ, इस पूरे इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि टाइम पे सिलेबस कंप्लीट कराना। तो जैसे ही सिलेबस बेटा पढ़ाना शुरू करते हैं ना, तो पहले चैप्टर में जितने एनर्जी से और जितने लेक्चर मिलते हैं लास्ट में, डिपेंड्स अपॉन उसका स्ट्रेंथ कितना बड़ा चैप्टर है, लास्ट में भी उतने ही डिटेल में, उतने ही पेस से और आराम से धीरे धीरे पढ़ाते हैं कि आपको सिलेबस कंप्लीट हो अच्छे से। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है ऑनलाइन में कि सिलेबस ढंग से और टाइम पे कंप्लीट हो जाए, वो हम करते हैं। दूसरी बात है कि महँगा, सबसे महँगा किसके टर्म्स में महँगा है यार, इसमें ना मेहनत इतनी कराते हैं ना हम लोग जितना तुम कर नहीं पाते हो। तो इसमें बच्चे बहुत एडमिशन लेते हैं, लेकिन जैसे ही बैच शुरू होता है तो कंप्लेन करना शुरू कर देते हैं, बहुत पढ़ाते हो सर। तो बहुत इसलिए पढ़ाते हैं क्योंकि रिजल्ट भी आता है। मैक्सिमम सिलेक्शन रेशियो इस पूरे इंडस्ट्री का ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों BATCHES में मिला ले तो मैक्सिमम सिलेक्शन रेशियो है। और लक्ष्य के बच्चे जो इस बार JEE मेन में 10 बच्चे ऐसे हैं जो JEE मेन में फिजिक्स में केमिस्ट्री में 100 में से 100 परसेंटाइल लेके आए। तो आ, ये बहुत आसान बात नहीं है, लाए हैं भाई। <laughs> नहीं नहीं, मैं बता रहा हूं, लाए हैं। <laughs> तो JEE मेन में मतलब 100 में से 100 परसेंटाइल जेन्युइन चेक किए हैं और बताया भी है, ऑनलाइन पब्लिश भी किया हमने। neet में से lakshya neet के बच्चे फिजिक्स में 100 में से 100 परसेंटाइल JEE मेन में 2024 में लेके आए हैं।
ये फिर पता चला lakshya neet में केमिस्ट्री पढ़ने आ
<laughs> तो इस लेवल पे बेटा जाके पढ़ाते हैं। और सैम्यूल हो गया, रेजा हो गया, वैभव हो गया, तो ये बहुत सारे बच्चे हैं जो, अ, लास्ट ईयर रिजल्ट लेके आए, उससे पहले भी, अ, रिजल्ट आए थे इसी तरीके के लक्ष्य में। तो आ जाओ, पढ़ते हैं और ठीक है, मचाते हैं रिजल्ट में।
हाँ, बस एक चीज का सबको ध्यान रखना है कि जिस एनर्जी और मोटिवेशन के साथ में पहले दिन आते हो, लास्ट तक भी वही मोटिवेशन रहनी चाहिए। आप सबको पता है आपने इलेवेंथ कितने मोटिवेशन से स्टार्ट किया था और अ- अंत तक आते आते आप लोग बोलते थे मैम बैकलॉग हो गया है और ये हो गया है। वो चीज़ आपको 12th में नहीं करनी है क्योंकि उस चीज़ का टाइम ही नहीं है। और जितने बच्चों का सिलेक्शन सर बता रहे थे हुआ है, वो ऑफकोर्स हम, हम लोग आपके पीछे बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन वो मेहनत बच्चा भी उतना ही करता है, इनफैक्ट हमसे ज़्यादा करता है। तो आपको वहाँ पे बैठ के बहुत मेहनत करनी है और टाइम वेस्ट का इस साल कोई स्कोप ही नहीं है। तो डे वन से जो बेटा आप एनर्जी से आते हो ना क्लास में और मोटिवेशन से आते हो, वो आपको मेंटेन रखनी है ताकि लास्ट तक आते आते जब हम इलेवेंथ का रिवीजन कराएँ तो आप इलेवेंथ का ही रिवीजन कर रहे हो, ना कि आपका 12th का बैकलॉग हो गया हो। तो this you have to make sure. हम तो आपका रिवीजन भी कराएँगे, आपको क्लास में भी पढ़ाएँगे, but you have to make sure कि you will be very consistent and very disciplined from day one till last date, right? Vipin sir.
Correct ma'am, completely agree with you. And, uh, बस यही है कि इस बैच में मज़ा बहुत आने वाला है एंड, uh, बस साथ साथ चलिएगा, बैकलॉग मत होने दीजिएगा अक्यूमुलेट, बिकॉज जब आप स्टार्टिंग के एक महीने में अपने आप को पढ़ते हुए देखेंगे then you will have a different zeal, but ultimately वो डोपामिन रश धीरे धीरे खत्म होने लग जाता है। तो उसको अगर हम डाइल्यूट नहीं होने देंगे then ultimately we can get the best score possible and ultimately the best rank also. तो हम लोग पूरी जान लगाएँगे सारे के सारे टीचर्स, बट आपको हमारा बस साथ देना है, सहयोग करना है। और आई गेस हम लोग जब सिनर्जिकली मिलेंगे दोनों के दोनों टीचर्स और स्टूडेंट्स, तो वी कैन क्रिएट वंडर्स।
बहुत बढ़िया सर,
अच्छा, ऑनलाइन, अ, बच्चे कहते हैं ना ऑनलाइन बैचेस है, ऑनलाइन कैसे पढ़ाई होगी। तो अब मैं थोड़ा समझाता हूँ तुम्हें कि जब हमने पहला, पहला लक्ष्य पढ़ाना शुरू किया था, जब पहला अर्जुना भी था, तो उस समय हमारे एफर्ट्स थे खूब सारे, ऐप बड़ा सिंपल था, तो खूब मुश्किल से पढ़ाते थे और बच्चे को एनर्जी लगा के दिखाते थे, उनको लगता था ऑफलाइन पढ़ रहे हैं। लेकिन अब अगर आप इस बैच में आते हो या पहले भी पढ़ा होगा तो ऐप इतना एडवांस हो गया है कि हमारी एफर्ट्स और प्लस ऐप आपको ऑनलाइन का एहसास ही नहीं होने देगा, पूरा ऑफलाइन लगेगा। बैच में डाउट पूछने के कई तरीके होते हैं, आप चैट में डाउट पूछ सकते हो, स्लाइड मैप पे जाके डाउट पूछ सकते हो, और वो डाउट हम रेगुलरली क्लास में बताते हैं। तो अब ये नहीं कह सकते हो कि ये बैच ऑनलाइन है सिर्फ, ये आपको 100% क्लास लेके देख लेना, ऑफलाइन का फील आएगा।
बिल्कुल।
और जो एक, एक बहुत ज़्यादा आ रहा है कि ये 12th क्लास कैसे मैनेज करेंगे, ठीक है कोई सर?
हम्म। 12th क्लास कैसे मैनेज करेंगे?
हाँ मतलब जो
बोर्ड नहीं, अगर तुम्हें
नहीं, स्कूल, 12th स्कूल कैसे मैनेज करेंगे?
नहीं नहीं तो सर उसमें हम लोग सब कुछ कवर करते हैं और एनसीईआर, हाँ
और पर डे दो क्लास, देखो भाई, देखो भाई, अगर तुम्हें आ, कुछ नया करना है, कुछ बड़ा करना है, तो कुछ अलग भी करना पड़ेगा ना। जो जितना आप अभी तक करते आए होगे उससे एक्स्ट्रा एफर्ट तो मारना ही पड़ेगा ना। स्कूल तो आज तक तुम जा ही रहे थे, अब रोज तुम दो क्लास एक्स्ट्रा और कर लेना जो हम तुम्हें क्लास में कराएँगे। और ऐसा नहीं है कि स्कूल में तुम्हारी अलग पढ़ाई चल रही है, अलग सिलेबस है और यहाँ पे अलग सिलेबस है। जिस भी बोर्ड से हो तुम, कॉमन 90% सिलेबस सेम ही होता है।
तो सीबीएसई बोर्ड से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी जो हम यहाँ पर आते हैं वही तुम स्कूल में जाके पढ़ते हो, तो रिवीजन के मोड में पढ़ो ना कि यहाँ पहले हो गया तो स्कूल में रिवाइज कर रहे हो, स्कूल में पहले हो गया तो अगर तुमने स्कूल में एक चैप्टर पढ़ लिया है और यहाँ पे दोबारा पढ़ रहे हो तो थोड़ा काम ही आएगा ना। बेसिक अंडरस्टैंडिंग ही सही, बेसिक भी पढ़ाया होगा, लेकिन वो चीजें आपको दोबारा चीज समझने में क्लास में काम आएगा। तो अच्छी बात है, मैनेज हो जाएगा आराम से, कोई बड़ी बात नहीं, रॉकेट साइंस नहीं है। और, अ, ये क्रूशियल ईयर है, मतलब आपका लाइफ चेंज होने वाला है, आप एक आम इंसान से डॉक्टर बनने वाले हो, तो ये जर्नी आसान तो नहीं रहेगा, मुश्किल होगा, लेकिन आप हिम्मत रखेंगे, लगातार मेहनत करते रहेंगे तो सक्सेसफुल हो जाएंगे बिल्कुल आराम से।
सही है, तो बढ़ते हैं आगे। अब लर्न विद प्लान मॉडल, देखो यार pw के बैचेस अपने आप में हर एक बैच एक अलग लेवल की ब्रांड बन चुका है बच्चों के अमंग। क्यों? क्योंकि यहाँ से रिजल्ट आए हैं, यहाँ पे जिस लेवल की मेहनत टीचर करते हैं, स्टूडेंट्स करते हैं, उन्होंने इन बैचेस को इतना बड़ा बनाया है। तो अब मैं लक्ष्य की बात करूँ, सारे बैचेस में ये मॉडल चलता है जिसमें हम लेक्चर भी आपके लिए लेकर आते हैं, प्रैक्टिस भी लेकर आते हैं और ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज भी लेकर आते हैं और न्यू एरा ऑफ लर्निंग जो कि अभी एम आर सर ने कहा, ऐप में भी इस साल बहुत सारी चीजें नई नई आई है। जैसे आप, आ, जो Alakh सर ने बताया था एआई गुरु है ना, आ, विश्वास दिवस में, कि आपको कुछ भी पूछना है, अकेडमिक नॉन अकेडमिक किसी भी तरह का कोई डाउट, वो आपका सॉल्व हो जाएगा। लेक्चर की मैं बात करूं तो भारत के सबसे बेहतरीन टीचर आपको पढ़ाने आ रहे हैं, है ना। आपको मतलब ये है कि किसी भी तरह का कोई डाउट नहीं रखना है, जिस लेवल का कंटेंट आपको इस बैच में मिलेगा वो सबसे टॉप लेवल का कंटेंट होगा। मतलब आप कंपेयर करके देख लेना, कोई बच्चा, अ, कोई दोस्त आपका ऑफलाइन में कहीं गया हो, उसकी नोटबुक खोलना और अपनी नोटबुक खोलना, then you will feel the difference कि यार लक्ष्य में किस लेवल की कंटेंट की डिलीवरी होती है, है ना। और आपको प्रैक्टिस के लिए डीपीपीज मिलेगी, है ना। आप मॉड्यूल लेना चाहो, कभी आपके पास टाइम रहता है तो आप मॉड्यूल्स भी ले सकते हो। pw के डेडिकेटेड मॉड्यूल बने हैं जिसमें टीचरों ने अपने इनपुट लगाकर एकदम बेस्ट मॉड्यूल आपके लिए तैयार किए हैं। साथ में बच्चों आपको जब आपका सिलेबस आधा हो जाएगा उसके बाद आपकी ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज भी शुरू हो जाएगी, तो वो सारी चीजें भी आपको इस बैचेस के थ्रू मिलेगी और रेगुलर बेसिस पे हर 21 दिन में आपके टेस्ट होने हैं। तो ये पूरा एक कंप्लीट प्लानिंग है जिसके थ्रू अपना सिलेक्शन हो पाएगा, है ना। तो यार ये एक भी बॉक्स को अपने को मिस नहीं करना है, ऐसा नहीं केवल लेक्चर देख लिया प्रैक्टिस नहीं की, है ना, टेस्ट मिस कर दिए। हर एक चीज जब करोगे तभी तुम्हारा सिलेक्शन होगा, है ना। जो चीज अपन क्लास में पढ़ रहे हैं हमको रियल में समझ में आ रही है कि नहीं, वो कैसे पता लगेगा जब आप टेस्ट में अपीयर होगे। और टेस्ट केवल ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज नहीं, जो रेगुलर आपके हर 21 दिन में टेस्ट होंगे उनको देना, एक भी टेस्ट भूल के भी मिस मत करना, है ना। अमित महाजन सर को मैं बुलाना चाहूंगा। सर, टेस्ट का क्या रोल है? और टेस्ट बेसिकली हम जब डेटा देख भी रहे थे तो हमको ये मिला कि यार बहुत कम बच्चे टेस्ट देते हैं और धीरे-धीरे वो ग्रेजुअली डिक्रीज हो जाता है। बहुत आखिरी में वही बच्चे देते हैं जो सिलेबस आप लोगों के साथ कर रहे हैं।
तो इसके लिए
नहीं, आ, मेरे ख्याल से ना टेस्ट ना देने के कारणों के ऊपर हमारा ज्यादा डिस्कशन होना चाहिए कि टेस्ट की अटेंडेंस ज्यादा। हम टेस्ट क्यों नहीं देते हैं, ठीक, क्यों? क्योंकि हमने क्लास में कहीं ना कहीं रेगुलरिटी छोड़ दी है बीच में ना, लाइक शुरू के 10 15 20 दिन जोश बहुत ज्यादा रहा, ठीक है, और उसके बाद क्लास छोड़ दी। अगर क्लास जो है वो पीछे बैकलॉग क्रिएट हो जाता है, फिर मन, हम तैयारी नहीं कर पाते हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी नहीं कर पाते, इस कारण हम टेस्ट नहीं देते हैं। तो सबसे ज्यादा मैटर करता है, चाहे आप lakshya JEE में है, चाहे आप lakshya neet में है, consistency is the key to success. रोज जब 4 बजेंगे आपको अपने स्टडी टेबल पे बैठना ही है, कॉपी किताब लेके, ठीक है, हेडफोन लगाइए, क्लास लीजिए, क्लास को एंजॉय करिए। ये वो स्टॉलवर्ट्स हैं हर एक सब्जेक्ट के जिनको ना पता है कि यार किस टॉपिक को कैसे पढ़ाना है, कैसे उसको इंटरेस्टिंग बनाना है, एग्जाम से पॉइंट ऑफ व्यू से उसके ऊपर कितना एम्फेसिस देना, ठीक है। एंजॉय दिस प्रोसेस, ये साल दोबारा नहीं आने वाला है। अगर आप इस प्रोसेस को एंजॉय नहीं करेंगे, ये बर्डन की तरह लगता जाएगा, बर्डन की तरह लगता जाएगा, कहीं ना कहीं आप बैच में बैकलॉग क्रिएट कर लेंगे, बैकलॉग क्रिएट कर लेंगे, एक लूप में फंस जाएंगे कि बैकलॉग क्रिएट हो गया, वो, वो पूरा किया, नया बैकलॉग क्रिएट हो गया, वो पूरा किया, बैकलॉग क्रिएट हो गया, और वो जब जैसे जैसे वो बैकलॉग रहेगा ही रहेगा, तब आप टेस्ट नहीं देंगे। इस बात की आज कसम खाइए आप कि यार कुछ भी हो जाए मैं क्लास मिस नहीं करूंगा। अपने पेरेंट्स को यह बात बताइए कि अगर मैंने किसी दिन क्लास मिस करी तो प्लीज आप मुझे मोटिवेट करिए कि चलो यार आज लाइव क्लास नहीं ले पाए तो मुझे रिकॉर्डेड क्लास लेनी है, मुझे नोट्स जरूर बनाने हैं, मुझे डीपीपी जरूर सॉल्व करनी है। अगर यह काम करेंगे मुझे पूरी उम्मीद है कि आप टेस्ट में भी रेगुलरिटी मेंटेन रखेंगे, ठीक है।
ठीक है, तो टेस्ट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और सारी चीजें, लेक्चर भी मिस मत करना, डीपीपी जो रोज मिल रही है उसको भी रेगुलर बेसिस पे करना, तो आपका सिलेक्शन कोई आपसे छीन नहीं सकता है। आपको मेहनत करनी पड़ेगी और वो भी बिल्कुल कंसिस्टेंसी के साथ। चलो आगे बढ़ते हैं। लेक्चर, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस के लिए डीपीपी तो आपको मिलेगी, है ना। ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज आखिरी में आपकी कंडक्ट होगी, साथ में आपकी टेस्ट सीरीज रेगुलर बेसिस पे भी कंडक्ट होगी। और न्यू एरा ऑफ लर्निंग में क्या-क्या चीजें आपको मिलने वाली है, तो एआई गुरु जो आप अकेडमिक और नॉन अकेडमिक डाउट आपके सॉल्व करेंगे, है ना। आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आ रही है कि, अ, टाइम मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ, अपने दिन को नहीं बांट पा रहा हूँ, दो ही क्लास देख पाता हूँ, या कोई एक क्लास हमेशा मिस हो रही है, इस तरह की कैसी भी कोई प्रॉब्लम आ रही है, स्कूल के साथ, अ, लक्ष्य को मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ, लक्ष्य में, अ, टेस्ट जो आ रहे हैं उनकी तैयारी नहीं कर पा रहा हूँ, बैकलॉग क्रिएट हो गया, हर एक प्रॉब्लम को आप पूछना जो आप टीचर से डायरेक्टली नहीं पूछ सकते वो एआई गुरु से पूछ लेना, वो आपको जवाब दे देंगे, है ना। बिल्कुल ऐसे आएगा एकदम जवाब, जैसे विश्वास दिवस में सर ने करके बताया था ना, क्वेश्चन पूछोगे वैसे ही रिप्लाई आ जाएगा। pw स्कॉलर भी एक प्रोग्राम है, ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है।
ये प्रोग्राम क्यों लॉन्च किया? ये प्रोग्राम उन बच्चों के लिए लॉन्च किया जो बच्चे हाई, जो बच्चे हाईली डिसिप्लिन्ड है, मतलब आपकी हर दिन की अटेंडेंस को ट्रैक किया जाएगा, लेक्चर की अटेंडेंस को, आपकी डीपीपी की अटेंडेंस को, आपकी टेस्ट की अटेंडेंस को, है ना। ये तीनों अटेंडेंस जिसकी 100% है। मैं क्या कह रहा हूँ, हाईली डिसिप्लिन्ड बच्चा। मैं ये नहीं कह रहा हूँ pw स्कॉलर मतलब है टॉपर बच्चा, lakshya JEE का, lakshya NEET का। pw स्कॉलर हम किसको कह रहे हैं? हाईली डिसिप्लिन बच्चा जो अपने टारगेट, जो भी उसका टारगेट है jee 2025 को फोड़ने का या neet 2025 को क्रैक करने का, जिसके लिए वो डिसिप्लिन्ड है, वो कहलाएगा pw स्कॉलर। और इस बच्चे को मिलेगा pw का वेरीफाइड टेक, जैसे इंस्टाग्राम में मिलता है ना एक वेरीफाइड यूजर, तो भाई ये वो बच्चे होंगे जो pw के एकदम, आ, वो है, मतलब मेहनती बच्चे हैं, है ना। इन बच्चों को pw का हर एक ऑफरिंग, जैसे मान लो लक्ष्य के जितने भी वर्जन आते हैं, सारे बैचेस का एक्सेस, बैच इन्फिनिटी जिसमें खजाना है, इनफाइनाइट लाइब्रेरी है, जहां पे इनफाइनाइट प्रैक्टिस है, हर एक चीज का एक्सेस मिल जाएगा। और ये एक्टिविटी कब होगी? 2 महीने बाद आपकी पूरी अटेंडेंस को ट्रैक किया जाएगा। 45 दिन का टाइम हम लोगों ने लिया है कि 45 दिन तक बच्चों की अटेंडेंस को ट्रैक किया जाएगा। जो भी बच्चे 100% अटेंटिव है, डीपीपी रोज सॉल्व कर रहे, टेस्ट रोज दे रहे, उन सारे बच्चों को मिलेगा pw स्कॉलर का बैच। और ये बैच मतलब आप जब क्लास में भी आओगे और आपने कुछ चैट लिखा तो वो एकदम जैसे यूट्यूब पे पिन कमेंट नहीं आ जाता एकदम टॉप पे सुपर चैट की तरह आपका कमेंट दिखेगा टीचर को, आप जो भी पूछोगे, क्योंकि आप मेहनत कर रहे हो, है ना, तो आपकी आवाज सबसे पहले टीचर तक पहुंचेगी। उसके बाद कम्युनिटी, ये बहुत, अ, इंपॉर्टेंट था, टीचर स्टूडेंट बॉन्डिंग, मतलब आपके टीचर बैच के जितने भी है वो सारे कम्युनिटी पे आपके लिए, आ, जो भी उनको एक्स्ट्रा नोट्स आपके साथ शेयर करने पीडीएफ के फॉर्म में, कोई क्वेश्चन पेपर शेयर करना है, आपसे कुछ दिल की बातें करनी जो क्लास में, क्योंकि सिलेबस रन करने में टाइम नहीं मिलता है, तो वो सारी चीजें आपकी कम्युनिटी पे डिस्कस होगी। और आपके दोस्तों के साथ आपको कोई डाउट डिस्कस करना है तो वो भी आपको कम्युनिटी पे मिल जाएगा। ये लो डेटा मोड, मैक्सिमम बच्चे pw के, आ, गांव से बैच को लेते हैं, है ना। बहुत सारे बच्चे, जैसे अलख सर भी अभी बहुत सारे गांव में जा रहे हैं जहां जहां से पहले पहला डॉक्टर बन रहा है, पहला पहला इंजीनियर उस गांव का बन रहा है कोई बच्चा, तो उन बच्चों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी डेटा। सर मेरे पास डेटा ही नहीं होता है दो लेक्चर को डाउनलोड करने का। उस प्रॉब्लम को सॉल्व किया लो डेटा मोड ने। मतलब आपका जो लेक्चर है जिसको पहले 300-400 एमबी लग जाते थे, वो अब 60-70 एमबी में डाउनलोड हो जाएगा, है ना। तो वो चीज भी अब आपको बैच में मिलने वाली है। साथ में आपको pw का लर्नो ओएस मिलने वाला है। ये लर्नो ओएस क्या है? अ, ये बेसिकली आपका एक, अ, सारे डिस्ट्रैक्शन से दूर आपको एक पढ़ाई का माहौल देगा। तपस्या मोड इसमें है, आप इसको यूज कर सकते हो। ये एक्चुअली एक ऐप है pw लर्नो ओएस, आपको इसको डाउनलोड करना पड़ेगा और ये आप एक्टिवेट कर सकते हो अपने फोन में। और आप जो ऐप चलाना चाहते हो, जो जो लर्निंग ऐप, जिन जिन ऐप से आप पढ़ते हो, जरूरी नहीं है pw की ऐप, आप जो जो ऐप से भी पढ़ते हो वो सारी ऐप को आप इसमें लिस्ट कर लो, केवल वही ऐप आपको अपने मोबाइल में दिखेगी। उसके अलावा सारी तरह के नोटिफिकेशन जो आपको परेशान करते हैं, आपकी पढ़ाई से आपको खींच कर बाहर निकाल देते, वो सारी चीजें बंद हो जाएगी और एक माहौल आपको मिल जाएगा जिससे आप लगातार पढ़ाई करते रहोगे। देखो यार एक साल बचा है, है ना, और class 12 बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि अगले साल आपको देनी है jee की एग्जाम, neet की एग्जाम, है ना। इस साल आपको अपने सारे पेन, जो जितने भी आपके पेन है ना, उनको सबको झेलना पड़ेगा। देखो कंफर्ट जोन में रहोगे तो इलेवेंथ भी वैसे ही बर्बाद हो गई कंफर्ट जोन में, है ना। कितनी जल्दी टाइम निकलता है, टाइम अपनी स्पीड से चलेगा, है ना। वो आपके लिए वेट नहीं करेगा कि यार तुमको आराम करना, चलो मैं रुक जाता हूँ, ऐसा नहीं होगा। टाइम अपनी स्पीड से चलेगा, तुमको उस टाइम के साथ चलते हुए अपना सिलेबस कंप्लीट करना होगा। एक कमिटमेंट आपको करनी पड़ेगी यार, ये बैच वही बच्चे ले जो मेहनती है, है ना, ये वही बच्चे ले जो सच में टारगेट ले रहे हैं कि यार jee 2025 को मैं फोड़ूंगा, neet 2025 को मैं फोड़ूंगा, क्रैक करूंगा, वही बच्चे इस बैच में आए, है ना। मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि ये सारे टीचर बहुत मेहनत कराएंगे आपसे, है ना। ब्लाइंडली फॉलो करना, हर दिन लेक्चर को अटेंड करना, डीपीपी सॉल्व करना, 1 अप्रैल तक का भी टाइम है आपके पास, है ना। क्लास शुरू होने के बाद किसी भी तरह का कोई ब्रेक मत लेना, है ना। देखो यार बहुत सारे चैलेंजेस आएंगे जर्नी में, कभी हेल्थ खराब हो जाएगी, है ना, कभी घर में कोई फंक्शन आ जाएगा, कभी दोस्त कहेगा भाई बहुत हो गई यार, कहीं ट्रिप करके आते, कहीं ट्रिप मार के आते, कहीं घूमने चलते हैं। ये सारी चीज़ों को एक साल के लिए अवॉइड करना, क्योंकि सपना तुमने बहुत बड़ा देखा है, है ना। उस सपने को क्रैक करने के लिए तुमको मेहनत करनी पड़ेगी लगातार। तो भाई उन सारी चीज़ों को करने के लिए ये न्यू एरा ऑफ लर्निंग है। Sachin sir, new era of learning basically, uh, pw की ऐप को एक अलग लेवल पे लेके जा रहा है।
हाँ सर, इनको मेरे ख्याल से ना इस चीज को यूज करना आना चाहिए।
हाँ,
जैसे एआई ग्रुप है तो आप अपने डाउट पूछ सकते हो भाई। दूसरा pw स्कॉलर अब आपको बनने की कोशिश करनी चाहिए।
हम्म,
अपना एक उसमें एक अचीवमेंट वाली भी सेंस है ना, जैसे आप सभी लोग घर पे पढ़ रहे हो, बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट भी हो जाएंगे, बट बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिनके पास टिक होगा। तो मेरे ख्याल से तो सर वो pw की फर्स्ट प्रेफरेंस रहनी चाहिए।
सही बात।
कल को अगर हमें कोई भी कहीं पर भी कुछ इंप्रूवमेंट करना है, बच्चों से कुछ सजेशन लेनी है, तो फिर वो ये वाले लोग होंगे, बिकॉज इन्होंने मैक्सिमम टाइम स्पेंड किया है ऐप के ऊपर और ये जानते हैं कि सर कहाँ पर कैसे कैसे टाइम लगाना है और कहाँ कहाँ पे अगर कुछ छोटी मोटी कमी है तो वो ये जानते होंगे। और दूसरा सर, ये जितनी भी चीजें हम लेके आ रहे हैं ये आप लोगों के ही सजेशन है। जब अगली साल फिर से लक्ष्य बैच आएगा तो इसमें हो सकता है चार पांच पॉइंट और जुड़ जाए, फिर आप तक आप अपनी जो इनपुट्स है वो हमारे तक पहुंचाओगे, बोले सर अब हमें ये और चाहिए।
हम्म,
तो ये आपके सजेशन थे, ये आपके सीनियर्स के सजेशन थे जो अब आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहे हो।
जिनको अब हम इनकलकेट कर रहे हैं, बिल्कुल
हाँ, और आपके जो सजेशन होंगे जब आप यहाँ पर आओगे तो फिर उसको हम अगले साल इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है।
सही है। बढ़ते हैं आगे, बैच इन्फिनिटी। अब यार देखो बैच इन्फिनिटी जरूरी नहीं है आपको लेना, है ना। बैच इन्फिनिटी एक अलग से फीचर है। देखो ये सारे आपको बैच के साथ मिलेंगे, पर बैच इन्फिनिटी के लिए आपको एक एक्स्ट्रा पेमेंट करनी पड़ेगी, पर उसकी जरूरत नहीं है। बैच से आपको इनफ कंटेंट मिलेगा। बैच इन्फिनिटी किन बच्चों के लिए, जिनका बैच का कंटेंट तो कंज्यूम कर ही लिए, उनको ऐसा है कि यार मेरे को अपने अकॉर्डिंग अपना सिलेबस कंप्लीट करना है, तो उनको पूरा खजाना मिल जाएगा। मतलब लास्ट ईयर के सारे टीचरों के वीडियो मिल जाएंगे हर वर्जन के, है ना। तो आप अपने अकॉर्डिंग अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। उन बच्चों के लिए बैच इन्फिनिटी, जो रेगुलर पढ़ना चाहते हैं बैच के साथ, उनके लिए बैच इन्फिनिटी नहीं है। ये उन्हीं बच्चों के लिए जिनके पास कोई एक्स्ट्रा टाइम है कि यार मेरे को इनफाइनाइट प्रैक्टिस करनी है, इनफाइनाइट तरीके से मेंटरशिप लेनी है, हर तरह का इनफाइनाइट लाइब्रेरी है। पर ये वही बच्चे लेना भाई जिनके पास समय है।
अभी इसको डिटेल में भी एक्सप्लेन करेंगे। दूसरा ये वही डिमांड एंड सप्लाई वाला खेल है।
हाँ।
बहुत सारे बच्चे हैं, जैसे सर ने बोला कि ये लेना जरूरी नहीं है बिकॉज ये चार्जेबल है, फिर तुम बोलोगे सर और पैसे ले रहे हो, इसको भी आप कम कर दो या ज्यादा कर दो जो भी, तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, एकदम खुले में बोला जा रहा है।
हाँ। हम्म।
आप अगर जो हमारा विदाउट बैच इन्फिनिटी जो बैच है वो भी अगर आप लोगे तो आपकी मनपसंद जो आपकी रैंक है वो आ जाएगी। बट यस, एक प्रॉपर सेगमेंट ऐसा भी बच्चों को एग्जिस्ट करता है जो जो ये डिमांड करते हैं कि सर हमें ये भी चाहिए, हमें पर्सनल गाइडेंस भी चाहिए, हमें पेपर जो है या फिर जो क्वेश्चंस है खुद खुद टेस्ट क्रिएट करने हैं, तो उनकी डिमांड को भी हम न-, अ, बोलते हैं ना नजरअंदाज नहीं कर सकते।
खुद अपने टेस्ट क्रिएट करने हैं।
तो उसके लिए एक नया कॉन्सेप्ट लाया गया है। जब इसको समझाएंगे तो इसके सारे फीचर्स ध्यान से सुनिएगा प्लीज।
बिल्कुल। बैच इन्फिनिटी
अच्छा, बैच इन्फिनिटी चालू ही हो गया। <laughs> सबसे पहले अच्छा
एक्स्ट्रा 1800 का ये है, है ना एक्चुअली में।
पहले इसको मत देखो, पहले सुन लो, हाँ, पहले सुन लो आराम से, फिर उसके बाद में तुम्हें लगेगा कि हाँ, अगर जैसे बहुत सारे बच्चे होंगे जिनको पता ही नहीं होगा कि बैच इन्फिनिटी है क्या, पहले आराम से एक एक फीचर सुनो कि सर क्या क्या है, उसके बाद में फिर इसको देखना।
हम्म।
और आपको अगर अलाउ मतलब मन से इच्छा होती है कि मुझे ये लेना है तो आपकी मर्जी है, नहीं लेना है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
नहीं है। और बैच अपने आप में कंप्लीट है, है ना वो।
अपने आप में ही बैच इन्फिनिटी है, टेंशन ना लो।
<laughs> हाँ, मतलब Lakshya JEE batch, Lakshya, हाँ, Lakshya JEE batch, Lakshya NEET batch last year भी ऐसे ही थे और ऐसे ही पढ़ाया गया था और सिलेक्शन हुए थे। तो बैच इन्फिनिटी एक एक्स्ट्रा ऑफरिंग है, बच्चों की ही डिमांड पर लेकर आए हैं कि बच्चों को चाहिए मल्टीपल टीचरों के ऑप्शन, बच्चों को चाहिए था इनफाइनाइट लेवल की प्रैक्टिस। ये सहायक मतलब जो बच्चे डीपीपी भी सॉल्व कर लेते, मॉड्यूल भी सॉल्व कर लेते, उनको लगता है मेरे को एक टॉपिक के और क्वेश्चन करने हैं, तो ये पूरा इनफाइनाइट क्वेश्चन है, यहाँ खत्म ही नहीं होंगे तुम्हारे क्वेश्चन, है ना। यहाँ पे तुम अपनी बैकलॉग को भी सॉल्व कर पाओगे, बैकलॉग एक्सप्रेस करके एक चीज आने वाली है यहाँ पे बैकलॉग रिविजन करके। मेंटरशिप में आप ही के जो भैया दीदी सर लोगों से पढ़कर आईआईटी में पहुंच गए हैं या एम्स में पहुंच गए या गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में प-, पहुंच गए, वो लोग, क्योंकि उनको पता है आपके चैलेंजेस, है ना। वो ये जर्नी एक दो साल पहले जी के गए हैं, Lakshya बैच से पढ़कर गए हैं और मेडिकल कॉलेज तक पहुंचे, Lakshya बैच से पढ़ के गए हैं और आईआईटी तक पहुंचे हैं। उनको पता है आपको क्या-क्या चैलेंजेस आएंगे। आप जब उनसे अपनी प्रॉब्लम पूछोगे, क्योंकि आप टीचरों से नहीं पूछ पाते हो, तो वो प्रॉब्लम जब आप इनसे पूछोगे, they will solve their your problem.
और इन, इनकी बोली हुई बातें सर इनके दिमाग में भी जाती है, ऑब्वियसली रिलेट कर पाते हैं ना कि हाँ कि आज जिस बेंच को जिस पे हम बैठे हैं उस पे कल ये लोग बैठे थे और सेलेक्ट होके गए।
हम्म, रिलेटेबल बात है। हम्म,
दूसरा इसमें वो एक ग्रुप वाला जो बताया था, इसमें करीबन करीबन 100 से लेके 75 से लेके 100 बच्चों का एक ग्रुप बनेगा, उसको एक मेंटर असाइन होगा।
हम्म,
वो मेंटर आपसे डेली बेसिस पे व्हाट्सएप या फिर शायद टेलीग्राम पे आपसे वो चैटिंग करता रहेगा और एक उसकी वीडियो कॉल होगी हफ्ते के अंदर जिसमें वो आप सभी लोगों को गाइड करेगा।
हम्म,
और सिंस, अ, 100 या 75 बच्चों का जो विड्थ है वो इसलिए रखा गया ताकि वन ऑन वन आप अपने डाउट पूछ सको, ठीक है।
हाँ,
तो ये मेंटरशिप है उन लोगों से जो आप सेलेक्ट हो चुके हैं।
हम्म। अब जैसे इसमें तुम पूछोगे इलेवन बर्बाद हो गई क्या करना है, तो
हाँ, तो वो भी बताएंगे कि मेरी 11th ऐसे बर्बाद हुई थी और फिर मैंने इसको ऐसे आबाद करना।
फिर अर्जुना के कौन-कौन से वीडियोस को देखना है तुमको, किस तरीके से तुम अपना बैकलॉग क्लियर करोगे, वो सारी प्रॉब्लम वहां पे सॉल्व हो जाएगी तुम्हारी, ठीक है।
Access of all upcoming batch version, ये तो मैं कहूँगा यार ये फीचर नहीं है, ये एक्चुअली जो बच्चे, अब ये उन बच्चों को अच्छा लगता है जो पहले से डिसाइड कर चुके मेरे से तो बैच के लेवल पे मैं अपने आप को रन ही नहीं कर पाऊँगा, मुझे तो लक्ष्य 2.0, लक्ष्य 3.0 का वेट करना है कि भाई वो बैच का भी एक्सेस मुझे मिल जाए ताकि मैं वहाँ से भी अपने बैकलॉग को क्लियर कर पाऊँ। भाई लक्ष्य मिला है, रोज मेहनत करना, रोज पढ़ाई करना, ये access of all upcoming batch version तो ये है कि यार कुछ किसी भी बच्चे का किसी तरह का कोई बैकलॉग हो जाता है तो हम कह देते हैं कि यार आगे वाला बैच भी तुम ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, है ना।
बिल्कुल सही।
पर वो एक एक्स्ट्रा ऑफरिंग, हाँ
अवॉइड करके चलना है, मतलब ऐसा नहीं है कि आप ये सोचो कि अपकमिंग बैच मिल रहे हैं तो उनसे भी मुझे पढ़ना ही है, बोले पता चला 12th ही 5 बार पढ़े बैठा हूं सर, ऐसा नहीं करना है।
हाँ,
आप अगर
और 12th भी 5 बार केवल रिलेशन एंड फंक्शन पढ़ के बैठा।
हाँ बोले एक ही चैप्टर में सर मैं रो-, रोज नई शुरुआत कर रहा हूँ,
मैंने 1.0 से भी वही चैप्टर पढ़ा, 2.0 से भी वही पढ़ा, 3.0 से भी वही पढ़ा।
और जब जागो तभी सवेरा, बोले रोज सवेरा ही हो रहा है, शाम कभी आई नहीं रही है। तो इसको आप इग्नोर करके चलो। आप लोग जल्दी स्टार्ट कर रहे हो तो उसका जल्दी बेनिफिट 12th क्लास में स्पेशल ये होगा, क्योंकि आप थोड़ा सा आगे चलकर देखो, जब आप नवंबर या अक्टूबर में आ जाओगे तो आपको 3 एग्जाम लाइन, मतलब एक के पीछे एक खड़े हुए दिखाई देंगे, jee mains, फिर बोर्ड्स, फिर jee mains, फिर एडवांस।
हम्म, हम्म,
तो अगर आप जल्दी स्टार्ट करोगे तो ऑब्वियसली जल्दी क्लास 11th की आपकी रिवीजन करवाई जाएगी, आपकी प्रैक्टिस और अच्छी से होगी। थोड़ा लेट अगर आप स्टार्ट करोगे तो कोई बुरी बात नहीं है, बट आपको फिर वही काम थोड़ा तेज तेज करना पड़ेगा, ठीक है।
ट्रू।
नेक्स्ट इज एनसीईआरटी पिटारा।
एनसीईआरटी पिटारा, अ, मैम बता पाएँगे, अ, विपिन सर बता पाएँगे, क्योंकि ये बायोलॉजी के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होती है एनसीईआरटी। बेसिकली बायोलॉजी में तो सब, neet के पेपर में तो बायोलॉजी में एनसीईआरटी को सब कुछ मानते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी तो असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ रहे हैं।
जी मैम,
तो एनसीईआरटी की वैसे तो हम क्लास में भी रीडिंग कराते हैं और एनसीईआरटी बेस्ड ही पढ़ाते हैं, लेकिन, uh, this feature will allow you कि आपको हर एक एनसीईआरटी के चैप्टर के पैराग्राफ में पैराग्राफ वाइज क्वेश्चंस मिलेंगे, राइट सर?
बिल्कुल मैम। और कई ऐसी लाइंस होती हैं जो हमको लगता है कि एनसीईआरटी में हमें समझ में आ गई हैं, बट अगर उनसे आपसे सवाल पूछे जाएँगे then you will be able to realise कि आपको उतनी ग्रिप नहीं मिली है एनसीईआरटी पे जितनी होनी चाहिए थी।
बिल्कुल,
And questions gives a realistic approach कि आपको कैसे आगे बढ़ना है अपनी प्रिपरेशन में।
और कितनी अच्छी तरीके से तुम्हें एनसीईआरटी समझ आई है।
बिल्कुल, क्योंकि एनसीईआरटी को लेके एक मिथ है, इट्स अ महासागर बेसिकली, क्योंकि है सिर्फ 300 पेज की किताब, लेकिन 10 बार पढ़ोगे और 11वीं बार पढ़ने जाओगे तो भी कुछ नया मिलेगा। You will discover new things in every NCERT reading. हर पेज में कुछ ना कुछ बातें छुपी हुई हैं और वो क्वेश्चन के टर्म्स में जब आप डिकोड कर लेते हो तो that's the best thing ma'am.
हम्म,
और
तो मेरे हिसाब से तो ये बहुत ही बेनिफिशियल है सर, राइट?
जी मैम, और एक्सपर्ट्स ने क्वेश्चन बनाया है, यानी कि जो पढ़ चुके हैं 20 25 30 बार एनसीईआरटी को, तो उन्होंने अपने ज्ञान से जो डिकोड किया है वो आपको फर्स्ट टाइम में मिल रहा है।
हाँ, हम्म,
तो आई गेस आप थर्टी एक्स इनपुट ना दे करके ना सेम आउटपुट निकाल पा रहे हो, तो दैट्स द बेस्ट पार्ट।
राइट।
जी मैम।
देखो कोशिश ये है कि यार आपका टाइम बचे, है ना, आपके टाइम की सबसे ज़्यादा, अ, वैल्यू है यहाँ पर, है ना। तो एनसीईआरटी पिटारा के पीछे भी लॉजिक यही था कि यार एनसीईआरटी को पढ़ाने का स्मार्ट तरीका है ये। आप एनसीईआरटी को रीडिंग करने में जितना टाइम लगाते थे उससे जल्दी आप यहाँ पे क्वेश्चन भी लगा लोगे और आपकी एनसीईआरटी रीडिंग भी कंप्लीट हो जाएगी। बढ़ते हैं आगे। अच्छा, यहाँ पे एक और चीज, सारे ऑनलाइन टेस्ट सीरीज जो भी लॉन्च होगी वो उसका आपको एक्सेस मिल जाएगा बै-, बैच इन्फिनिटी में, है ना।
अब मैं jee batch की डिटेल पे आ जाता हूँ। पहले lakshya jee की बात कर लेते हैं, फिर lakshya neet की बात कर लेंगे। jee की, अ, jee batch lakshya jee कब स्टार्ट हो रहा है, कब एंड हो रहा है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो यही रहता है सर बैच कब शुरू होने वाला है। तो 1 अप्रैल को आपकी क्लास शुरू हो जाएगी और 30 नवंबर तक हमारा सिलेबस पूरी तरह कंप्लीट हो जाएगा, है ना, 12th का, ठीक है। उसके बाद फिर रिवीजन होगा आपका पूरा jee का इलेवन ट्वेल्थ का, है ना। सब्जेक्ट क्या है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स। लर्निंग क्या है, लाइव रहेगा आपका, सारे क्लासेस आपके लाइव रहने वाले हैं, ठीक। 2 क्लासेस पर डे चलेगी, classes will be held for 6 day per week. देखो यार शुरू में तो 5 ही दिन है, है ना, बाद में ये 6 दिन हो जाएगी। 2 क्लासेस होगी आपकी हर दिन, ठीक। तो किसी भी तरह का कोई ऐसा लोड नहीं आने वाला है। 1 आवर 45 मिनट की एक क्लास होगी,
हाँ, और अगर जैसे इसमें ना सारा ये वापस डिमांड वाला खेल है, आगे चल के जैसे ही हमें लगेगा कि अब टीचर्स और, अ, बच्चे दोनों कंफर्टेबल हो गए हैं बैच में, तो आफ्टर अक्टूबर या फिर बाद में हो सकता है 3 दिन भी क्लासेस हो जाए, ठीक है। उसके लिए आपको त-, सॉरी 3 क्लासेस एक दिन में वो भी करी जा सकती है।
3 क्लास एक दिन में, एक दिन में, हाँ।
तो वो जो भी <laughs> वो बोल रहे हैं आगे चल के <laughs> 3 दिन तो बोले मजा आ जाएगा, तो इसके लिए तैयार रहिएगा प्लीज, ठीक है।
तीन दिन क्लास
क्योंकि कई कई बार क्या है, jee का देखो सिलेबस बड़ा है, ऑब्वियसली neet का भी बड़ा है। कहां पे बोल रहे हैं?
का एक कमेंट था सर, कमेंट था।
एक भी बच्चा डिमांड नहीं कर रहा है। बेटा आप लोग क्या चाहते हैं कि बैच कब से स्टार्ट होना चाहिए? टीचर एकदम तैयारी करके बैठे, पीपीटी सबकी बन गई है।
आप बता दो 1 अप्रैल से शुरू करना है या 8 अप्रैल से?
आठ अप्रैल।
ये टीचर्स, अब आज टीचर्स की दबा दी जाए। सर एमआर सर का, एमआर सर का मुंह पकड़ लो बोले।
अभी कुछ बच्चे कह रहे हैं सर 3 क्लासेस पर डे कर दो। भाई शुरू में जोश में हो तुम।
शुरू में, शुरू में बेटा देखो तो जोश ज्यादा है और साथ में अभी क्या है,
एक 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 एक
एक एक एक एक एक एक वाले जीत गए हैं। ये देखो, अरे नहीं, एक, ये देखो एक है।
सर हाँ, देखो देखो।
अरे ये बहुत, ये तो कह रहे हैं अभी कल से शुरू कर दो चाहे।
अब तो कह रहे कल से ही शुरू कर दो।
वो तो ये चाहिए वाले।
हाँ।
ठीक है, तो 1 अप्रैल से क्लास स्टार्ट हो रही है, फाइनल हो गया है और 30 नवंबर तक सिलेबस खत्म हो जाएगा। और क्लासेस का
और ये, ये सर केवल यहाँ पीपीटी में नहीं लिखा होता है, pw के बैचेस की एक खासियत है कि जो हम कमिटमेंट आपके साथ करते हैं उसको हम निभाते हैं, है ना।
बिल्कुल
ये लक्ष्य का 5वां लक्ष्य है सर, ये 2020 में Alakh सर ने पहली बार लक्ष्य पढ़ाया था, ये 5वां लक्ष्य आ रहा है, 5वां लक्ष्य आ रहा है, है ना।
बिल्कुल हम्म।
और पिछले चारों लक्ष्य में जब हमने कमिट किया है कि हमारा सिलेबस इस तारीख तक हो जाएगा, उस तारीख को हमारा पूरा सिलेबस कवर करा दिया जाता है हमारे रिस्पेक्टेड फैकल्टी द्वारा।
और जो भी हम कमिट, अ, कमिटमेंट करते हैं उससे ज्यादा डिलीवर करते हैं, समझा?
हाँ
डिलीवरी हमारी बहुत ज्यादा जोरदार है। हाँ, जो हम बोलते हैं वो हम करते हैं, जो हम नहीं भी बोलते वो भी हम कर जाते हैं।
हाँ,
अभी पता चले जब तुम बैच में आए सर छोड़ दो प्लीज, <laughs> सर 9 बज रहे हैं, क्या कर रहे हो सर, जान दो घर, आप तो खाना खाते नहीं हो, हमें तो जान दो। आएंगे ऐसे सीन्स भी आएंगे।
तो, अ, वही है। और वही अ, अ, अमित सर ने बहुत अच्छी बात बोली ना, आपको एंजॉय करनी है यार ये जर्नी को, है ना। एंजॉय करोगे तो हमेशा आप कोई भी क्लास मिस नहीं करोगे, क्योंकि आपने देखो यार ये सपना आपने देखा ना, jee 2025 को क्रैक करने का सपना आपका है, आपने ये टारगेट लिया है। तो जब अपना टारगेट इतना बड़ा है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, है ना, क्योंकि इतने लाखों बच्चे बैठते हैं और इस साल तो jee का और नंबर इंक्रीज ही हुआ है।
हाँ सर बहुत इंक्रीज होने वाला है। और दूसरा मैं तो कह रहा हूँ, जब ये जो 12th वाले बच्चे हो सकते हैं जो होते हैं वो सिर्फ फर्स्ट अटेम्प्ट को टारगेट करो।
हम्म।
आपका जो जनवरी में अटेम्प्ट होने वाला है उसको टारगेट करो, क्योंकि उसके तुरंत बाद आपके बोर्ड्स होंगे। आप अपना बढ़िया से फोड़ फाड़ के अपने बोर्ड्स की ओर निकल जाओ, फिर ड्रॉपर लोग समझते रहेंगे कि क्या करना है, ठीक है।
हाँ,
तो आपको इसी पूरे साल में अपनी एनर्जी जोरदार तरीके से लगा देनी है।
तो भाई पाँच दिन आपकी क्लासेस रहने वाली है और दो क्लासेस हर दिन होने वाली है, ठीक। ये मैंने बोल दिया दो क्लासेस पर डे।
और साथ में हम लोग बोर्ड्स भी कवर करने वाले हैं, ठीक है। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बोर्ड्स की जिम्मेवारी भी हमारी है। हमारे साथ साथ में jee mains में, jee एडवांस में बच्चे सेलेक्ट होते हैं, उन्हीं बच्चों की या दूसरे बच्चे भी ऐसे होते हैं जिनकी अगर हम पूछें, जैसे अभी हम गए थे, अ, यहाँ पे बैंगलोर गए थे, तो वहाँ पे एक बच्ची निकल के आई थी जो लक्ष्य बैच से पढ़ी है, इंजीनियरिंग कॉलेज में, उसकी अपने उस बैंगलोर में 8th रैंक थी बोर्ड में, तो वो बोल रही सर मैं लक्ष्य से पढ़ी थी, ठीक है।
बैंगलोर, अरे
तो बोर्ड्स में ऐसे भी रिजल्ट आ रहे हैं, और जो कि उसने कभी बताया नहीं है, वो तो मिली बैंगलोर में तब उसने बताया कि सर मेरी 8th रैंक आई है मेरी 12th बोर्ड में। मैंने कहा बहुत बढ़िया, प्राउड ऑफ यू, ठीक है।
सही है।
तो बोर्ड्स की भी चिंता छोड़ दीजिए प्लीज।
बढ़ते हैं आगे। भाई प्राइस तो आपको पता ही है 4800 फॉर द कंप्लीट ईयर, है ना। चलिए और क्या-क्या मिलेगा, तो जो भी टीचर यहाँ पे लिखेंगे बोर्ड पे उसके सारे पीडीएफ नोट्स आपको मिल जाएँगे pw की मोबाइल ऐप पर। डीपीपी हर दिन मिलेगी, हर क्लास के बाद मिलेगी। डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम जिसे कहते हैं उसके वीडियो सॉल्यूशन भी मिलेंगे। उन डीपीपी को आप क्विज के फॉर्म में भी दे सकते हो, है ना। Peer to peer doubt solving भी होगी, मतलब आपके फ्रेंड आपके डाउट सॉल्व कर सकते हैं। pw ने बहुत स्मार्ट डाउट इंजन बनाया और इस साल डाउट का जो रिजोल्यूशन टाइम है उसको भी हमने बहुत घटा दिया है। जहाँ पहले एक घंटा दो घंटा लगता था रिप्लाई आने में, अब आपको दस-दस मिनट में पाँच-पाँच मिनट में रिप्लाई आएँगे अपने डाउट्स के। एसएमई की टीम को भी इंगेज किया और यहाँ पे भी हमने लास्ट ईयर के जो डाउट पूछे गए बच्चे थे, क्योंकि रिपीट होंगे ना क्वेश्चन तो, है ना, जब वही डाउट आप लोग भी पूछोगे तो उनके डाउट के आंसर ऑलरेडी बन गए हैं, तो वो तो रिप्लाई आपको मिलेगा ही और इंस्टेंटेनियस अब आपको डाउट भी आपके सॉल्व हो जाएँगे। क्लास की जो पीपीटी होती है उसके डाउट को सॉल्व करने के लिए जो स्मार्ट डाउट इंजन है pw का, वहाँ पे आप पूछकर अपने क्लास के जितने भी डाउट है वो सॉल्व कर सकते हो। क्लास के अंदर भी टीचर आपके डाउट्स को लेंगे, जो कि स्लाइड मैप के थ्रू टीचर आपके डाउट को डिस्कस करेंगे। तो डाउट किसी भी प्रकार का आपका, अ, ऐसा नहीं होगा कि यार ये डाउट मेरा रह गया, हर तरह के डाउट को कवर करा दिया जाएगा। वैसे तो pw के फैकल्टीज ऐसे हैं कि आपका डाउट ही नहीं आएगा, है ना, मतलब सारे डाउट, क्योंकि इतने सालों का एक्सपीरियंस है, उनको पता है कहाँ आप फंसोगे कहाँ आप अटकोगे, वो वाली बातें ऑलरेडी कवर हो जाएगी लेक्चर में, ठीक है। उसके बाद शेड्यूल टेस्ट है, प्लानर मिल जाएगा। आप मान के चलो हर महीने आपका एक टेस्ट तो होना ही होना, 21 दिन में होगा। All India test series will be provided according to the test planner. Revision classes will be provided after syllabus completion. आपका रिवीजन क्लासेस होगी जैसे ही 30 नवंबर को सिलेबस कंप्लीट होता है, उसके बाद रिवीजन होगा और पूरा कोर्स आपका jee 2025 तक एक्सेसिबल है।
Know your JEE faculties, already जानते हो, फैकल्टी रिवील वीडियोस में देख लिया होगा jee वाला पे जो गए थे, पर कभी जिन बच्चों को नहीं पता है कौन हमें पढ़ाने वाला है lakshya jee 2025 में, तो देख लो। फिजिक्स आपको पढ़ाएंगे सलीम सर, है ना, जानते हो लेजेंडरी टीचर है, बहुत बच्चे प्यार करते हैं, कद्दू गैंग करके इनकी पूरी गैंग है, है ना। आ, कुछ बच्चे अर्जुना jee में पढ़े होंगे सर से, बहुत एनर्जी में पढ़ाते, बहुत बेसिक से पढ़ाएंगे। फिजिक्स में आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, बहुत ज़्यादा एनर्जी लगाते हैं, बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड है और भाई एकदम हैंड होल्डिंग करते हुए आपको jee का जो दरवाज़ा है ना वहाँ तक पहुँचा देंगे। बस हर एक लेक्चर को अटेंड करना है, ऐसा नहीं क्लास मिस करोगे, क्लास बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, मतलब क्लास मिस करना is a crime for you, है ना। भूल कर भी कोई क्लास मिस मत करना, क्लास को रोज देखना है, डीपीपी रोज सॉल्व करनी, ये कमिटमेंट कर लेना। मजा बहुत आने वाला है, हर दिन वेट करोगे कब अगली क्लास आने वाली है, ठीक। उसके बाद physical chemistry Amit Mahajan sir अभी हमारे साथ है, तो अगेन अ लेजेंडरी टीचर, भाई जितनी तुम्हारी एज है उससे भी कहीं ज्यादा साल सर को पढ़ाते पढ़ाते हो गए हैं।
अमित महाजन सर के लिए जोरदार तालियां।
21 इयर्स ऑफ टीचिंग एक्सपीरियंस, लगते नहीं है सर इतने बड़े, पर सर की एज बहुत ज्यादा है।
गूगल पे एज गलत लिखी हुई है। <laughs> बट
<laughs> तो भाई खतरनाक तरीके से पढ़ाएंगे आपको फिजिकल केमिस्ट्री सर।
तो आप लोग वही सच माने जो गूगल पे लिखी हुई है, ठीक है, बट वो है नहीं सच है। <laughs> अच्छा यार, बात करते हैं फिजिकल केमिस्ट्री के बारे में। व्हाट आई बिलीव के ना पिछले तीन चार सालों से ना जब से एनटीए ने टेक ओवर किया है, हर साल there are minute minute changes in the whole chemistry portion, ठीक है। वो कहते हैं ना बूंद बूंद से ही सागर भरता है, ठीक है, वही चीजें यहां पर हो रही हैं। और हम हर बार जब भी पेपर होता है सारे के सारे पेपर निकलवाते हैं। अभी रिजल्ट सेलिब्रेशन हुआ था jee mains का, उसमें बच्चे आए थे, अक्षत आया था, वंश आया था और बहुत सारे बच्चे आए थे। उनसे हमने मिलकर पहले जो ऑफिशियल पेपर्स थे हमारे jee मेन के वो निकलवाए, हर एक क्वेश्चन को सेग्रीगेट किया physical chemistry, inorganic chemistry, organic chemistry में, फिर उनके ऊपर एनालाइज किया कि एनटीए क्या डिमांड कर रहा है। एक टाइम होता था, आज जब आप 20 साल 21 साल पुराना एक्सपीरियंस देख रहे हैं, 2005 में पढ़ाते थे ना, तो jee एडवांस में फिजिकल केमिस्ट्री के ना चार चार पेज लंबे क्वेश्चंस होते थे, है ना, दसियों कॉन्सेप्ट इंवॉल्व होते थे। क्यों? क्योंकि उस समय जो भी क्वेश्चन आते थे भाई, अगर 25% भी पेपर आप सही अटेम्प्ट करके आ जाते थे, ठीक है, तो आप सिलेक्शन के पास पहुंच जाते थे, ठीक है। वो ऐसा टाइम था, आज वो समय नहीं है। आज समय है कि ऑब्वियसली मेहनत के साथ साथ आप स्मार्ट वर्क कितना कर सकते हैं। अगर आज भी इंटर रिलेशन पे क्वेश्चन आता है तो वो फिजिकल केमिस्ट्री के दो चैप्टर से इन्वॉल्व होगा, एक इलेवंथ एक ट्वेल्थ, या इन्वॉल्व होगा कहां से आपका फिजिकल केमिस्ट्री का एंड ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के साथ रिलेशन से, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस के ऊपर कंसंट्रेट ज्यादा करेंगे। यही वो क्वेश्चंस हैं जो रैंक को डिसाइड करते हैं। क्वेश्चन आसान आएंगे वो हर कोई करके आएगा, वो सबको पता है, ठीक है। बट हाँ, जो क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी होगा, कहां पर हम एनालिसिस में टाइम लगाएंगे तभी तो आपको बता पाएंगे कि वो टाइम आप ना लगाएं, हम लगाएं और आप लोग आगे बढ़ते जाएं, ठीक है।
ठीक है, तो फिजिकल केमिस्ट्री अमित सर पढ़ाएंगे। बात करूं मैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री तो Rohit Agarwal sir, again a legendary teacher from Kota. भाई मतलब रिजल्ट में jee एडवांस का जब रिजल्ट आता है तो हर एक बच्चे के जुबान पे एक ही नाम होता है रोहित अग्रवाल सर का, क्योंकि भाई अलग लेवल का सर का कॉन्सेप्ट क्लियर करने का तरीका है और बच्चे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, है ना। तो सर क्या ही बोलूँ मैं आपके बारे में यार,
मैं तो सर इतना ही कहूँगा कि क्लास, अरे सर ये तो बहुत बोला भी बहुत है। बस ये है सभी बच्चों से एक ही बात कहनी कि आप लोग ज़्यादा कुछ नहीं, क्लासेस, आपके नोट्स और डीपीपी, ये तीन चीज़ें कर लें, बहुत है। एक्चुअली जो मैक्सिमम पार्ट दैट आप कर सकते हैं, और इससे JEE एडवांस भी क्लियर हो जाता है, बहुत बड़ी बात नहीं। और पेपर टाइम पे दें, दैट्स इट, और कुछ नहीं है। मैक्सिमम अपना एफर्ट दें और रिजल्ट आ जाता है अपने आप। नहीं।
सही है, मेहनत करनी है भाई हर दिन, कोई भी क्लास मिस मत करना। इतनी हैवी टीम बना के दी है अलख सर ने आप लोगों को। Inorganic chemistry Amitabh Sharma sir पढ़ाएंगे आपको, again the king of inorganic chemistry. वो अभी नहीं है पर अमित सर आकर अमिताभ सर के बारे में
बस मेरे नाम का ही आप एक्सटेंशन कर दो अमित से, तो अमिताभ सर बन जाते हैं, ठीक है। बहुत ही जेन्युइन टीचर हैं यार, ठीक है। काम से काम रखते हैं, ठीक है, पढ़ाने में विश्वास रखते हैं, रिजल्ट में विश्वास रखते हैं, ठीक है। कोई इधर उधर की बात नहीं, क्लास में जाइए, पढ़िए, डाउट पूछिए, सिलेक्शन लीजिए, that's it, nothing else matters for him, ठीक है। आज आ नहीं पाए हैं कुछ कारणवश, तो मुझे लगा कि मैं माइक पकड़ता हूं क्योंकि, अ, मेरे भाई हैं, ठीक है। हाँ, केमिस्ट्री डिपार्टमेंट है, बनता भी है ना, है ना। <laughs> और बहुत शानदार टीचर हैं, बहुत शानदार टीचर है। बस आप बेसिक्स के ऊपर क्लास में ध्यान दीजिए, ठीक है, और मजा आएगा क्लास में सर के आपको।
तो देख लो आप लोग, रैंक भी देख सकते हो क्या क्या रैंक सर ने निकाली है। King of inorganic chemistry, god of inorganic chemistry बच्चे इनको बोलते हैं। एकदम इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री तुम्हारे लिए आसान बना देंगे और JEE में बहुत ज़्यादा स्कोरिंग होती है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। मेक श्योर करेंगे कि भाई इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का कोई भी क्वेश्चन JEE एडवांस में आपका गलत ना हो। मैथमेटिक्स पता ही होगा आप लोगों को, द सचिन सर नीड नो इंट्रोडक्शन।
ये एक बार जरा क्लैपिंग हो जाए।
और उसमें कुछ लिखा भी नहीं, बोले
<laughs> भाई का नाम बोलता बस है।
अरे यार, ये, ये देख रहे हो अब ये, ये वाले देख रहे हो ऑनलाइन ये हरकतें करी जा रहे हैं।
सम्मान दिया जा रहा है आपको, दो बल्ब जल रहे हैं आपके दिमाग के।
ये मैथमेटिक्स के बल्ब तुम्हारे जला देंगे पूरे।
लो
हाँ
ये स्टार टीचर नहीं है, डबल स्टार टीचर है।
हाँ ठीक है, तो एमआर सर का आशीर्वाद मुझे मिल गया है, अब मैं लगता है अपने जीवन में कुछ ना कुछ बढ़िया कर ही दूंगा। तो देखो यार, मैं मैथ्स की बात ज्यादा तो नहीं करूंगा क्योंकि मैथ्स क्या आजकल सबका दुख और दर्द सब बनी हुई है। बट हाँ, one thing that I can assure you, you is कि क्लास में आइए और बहुत सारी प्रैक्टिस हमें करनी है, ठीक है। केमिस्ट्री में क्या है, थ्योरी होती है फिर सवाल होते हैं। फिजिक्स में थ्योरी कॉन्सेप्ट फिर सवाल होते हैं। मैथ्स में क्या है, थ्योरी तो होती नहीं, सिर्फ सवाल ही सवाल होते हैं। और एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता दूं कि जिन बच्चों के मैथ्स में अच्छे मार्क्स आ रहे हैं उन्हीं की ही रैंक निकल के आ रही है, ठीक है।
हम्म।
आपके चाहे मतलब सॉरी टू से बट पेपर ही ऐसा आ रहा है, चाहे फिजिक्स में आपके 100 मार्क्स आ जाए, चाहे केमिस्ट्री में आपके 100 आ जाए, अगर आपके मैथ्स में 40 से नीचे मार्क्स है ना तो आपकी रैंक नहीं आएगी, ठीक है। तो इसलिए तो मैथ्स में कैसे प्रैक्टिस करनी है, हम लोग हर वैरायटी का सवाल पेपर, अ, क्लास में करने वाले हैं। बहुत सारे, जैसे कि क्लास जब खत्म होगी उसके बाद में आपको होमवर्क भी दिया जाएगा, मॉड्यूल से दिया जाएगा, बहुत सारे सवाल आपको घर पे सॉल्व करने के लिए जाएंगे। जैसे रोहित सर ने बोला, अमित सर ने बोला, हम सभी एक ही चीज बोल रहे हैं कि एक बार आप क्लास में आओ, यहाँ पर पांच मिनट में एक्सप्लेन करना मुश्किल है कि हम क्या करवाने वाले हैं। एक बार आप आओगे और देखोगे तब आपको समझ में आएगा कि अच्छा ये क्या करवा रहे हैं और किस लेवल की मेहनत हमसे एक्सपेक्ट करते हैं, ठीक है। तो क्लास में मुलाकात होगी, तैयार होके आइएगा। एक बहुत कॉमन सा डाउट बहुत दिनों से चल रहा है कि सर हम क्या पढ़ के आए, तो अर्जुना jee पर बेटा ब्रिज कोर्स करवाया है, उसमें ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले याद करके आए, और वो सात घंटे का लेक्चर है, आपके पास में अभी सात दिन बचे हुए हैं, अ, क्लास स्टार्ट होने से पहले।
रोज एक एक घंटा देखो।
रोज एक एक घंटा भी देखोगे ना तो भैया उतना करके आओ, ठीक है, ठीक है हम्म, जी।
हाँ।
नहीं, नहीं मेरा सर हो गया,
Uh, मैं भी यही कहना चाहता था कि अगर आप फिजिकल केमिस्ट्री में आ रहे हैं, ठीक है, there is no need to tension. Arjuna JEE पे हमने भी ब्रिज कोर्स लिया है फिजिकल इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक का, बट आप क्लीन स्लेट की तरह भी आएंगे ना, कोरे कागज की तरह भी आएंगे, तब भी उसके ऊपर jee mains और jee एडवांस हम लिख देंगे, दैट इज फॉर श्योर।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा ये जो मिनिमम है आप करके आओ, जैसे होता है ना अभी एनर्जी में है, तो ये सवाल यही पूछ रहे कि सर क्या करें हम, बता दो, हमारे से गलती तो होगी, इलेवन तो बर्बाद होगी, अब मैं ट्वेल्थ आबाद करना चाहता हूं, तो ये मिनिमम है।
हाँ,
और फिर भी उसके अलावा भी एक स्टेटमेंट और बोलता हूं कि अगर हम में से कोई भी टीचर क्लास इलेवेंथ का कोई भी पॉइंट यूज करेगा तो ऑब्वियसली एक नई स्लाइड प्लस बटन दबाकर उसको पूरा एक्सप्लेन करेगा कि बेटा ये वाली चीज है, कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ी थी, अब हम इसको ऐसे यूज कर रहे हैं, समझ में आया? तो जो भी आपको पढ़ाया जाएगा वो वहीं पर सिखाकर वहीं अप्लाई करवाया जाएगा, ठीक है।
तो टेंशन ज्यादा नहीं लेनी, कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी है बार बार। ये हर कोई टीचर नया जरूर आएगा, शब्द एक ही रहेंगे, कंसिस्टेंसी कंसिस्टेंसी कंसिस्टेंसी, ठीक है।
बहुत बढ़िया, चलिए sir please three classes per day. <laughs> रुक तो जाए एक बार तू।
<laughs> दो क्लास अ, अभी शुरू में रहेगी, उसके बाद देखते हैं ये रहेगा। अभी तो प्लानर आपका मंडे टू फ्राइडे इस तरीके से चलने वाला है। चार बजे आ जाना एकदम, चार बजे क्लास शुरू हो जाती है जो टाइम आपको यहाँ पे मिल रहा है, और पाँच पैंतालीस पे आपकी पहली क्लास खत्म हो जाएगी। फिर एक आपको आधे घंटे का ब्रेक है छः पंद्रह से आठ। वैसे ये जो ब्रेक है ना, ये वाली क्लास एक्सटेंड होती है जनरली।
हम्म। हाँ होती होती है, मैं तो कह रहा हूँ सर ये वाली दोनों भी यहाँ लगाओ और ये आठ से नौ हो जाएगा धीरे धीरे। जो पुराने अर्जुना वाले हैं वो तो जानते ही हैं, एक्सटेंशन तो होता ही है। अभी आप ध्यान से देखोगे तो चार क्लासेस फिजिक्स की दिख रही है आपको, तीन केमिस्ट्री की, तीन मैथमेटिक्स की, ठीक है।
हाँ, पर ये अल्टरनेट चले।
ऑल्टरनेट वीक पे चलता जाएगा। अगला जो वीक आएगा उसमें हो सकता है चार मैथ्स की, तीन फिजिक्स की, तीन केमिस्ट्री की, फिर अगले वीक में चार केमिस्ट्री की, तीन फिजिक्स, तीन मैथ्स की, ठीक है। कौन सा फर्स्ट? हाँ
एक अप्रैल को पहली क्लास मैथमेटिक्स की रहेगी, ठीक
ठीक है, पहली क्लास अ, अमित महाजन सर ने सौभाग्य मुझे दिया है कि आप उतरिए, वो बाद में उतरेंगे, थोड़ा तैयार व्यार होके आएंगे, तो मैं आ रहा हूं फर्स्ट। ये जो पहली क्लास होगी ना एक अप्रैल को, मंडे वाली क्लास मैं लेने वाला हूं, ठीक है जी।
ठीक,
और ये वाला जो प्लानर है ना, ये आपके साथ बैच में हर वीक शेयर होता है। जैसे कई कई बार क्या इंटरनल चेंजेस भी चलते रहते हैं, ठीक है, कहीं पर किसी को जाना पड़ गया, किसी की तबीयत खराब होगी, तो हो सकता है ये चेंज हो, तो वो चेंज आपको प्रायरली इन्फॉर्म किए जाएंगे कि बेटा अब ऐसा ऐसा होने वाला है, ठीक है।
हाँ। हम्म, पर क्लास कोई भी कैंसिल नहीं होती है ना,
चलिए, हाँ क्लास कैंसिल नहीं होती, अरे भाई <laughs> भूखे बैठे हैं क्लास के लिए तो हम।
क्लास कोई ना कोई टीचर ले लेता है। और ये इस तरीके से रहने वाला है, पांच दिन दो क्लास अभी शुरू में रहेगी, फिर यही छह दिन दो क्लास हो जाएगी और आगे जाके छह दिन तीन क्लास भी होगी।
ठीक। इसके बाद मॉड्यूल की मैं बात कर लूँ, कुछ बच्चों को रहता है सर कौन सा स्टडी मटेरियल हमको jee के लिए रेफर करना चाहिए। देखो भाई, जैसा सबने कहा लेक्चर और डीपीपी सॉल्व करो, that is enough for you. पर हाँ, इसके बाद भी लगता है कि यार कुछ एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करनी है तो jee के मॉड्यूल आपके लिए है, pw के, जो 2332 के प्राइस है विद बैच। सर मॉड्यूल उन बच्चों के लिए जरूरी है भाई जिनके पास समय बच रहा है क्लास और डीपीपी सॉल्व करने के बाद, वो मॉड्यूल को ले सकते हैं। मॉड्यूल को ऐसा नहीं केवल ले लिया और धूल खा रहे मॉड्यूल, है ना, करोगे तो खरीदना।
कहा जाता था ना दो तीन साल पहले, बहुत आवाज थी है ना कि मॉड्यूल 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 मॉड्यूल। आप लोगों का सबका शुक्रिया, ठीक है। We have put the best R and D team in the industry for that, best, ठीक है।
ये तो सर फोर स्टार बोल सकते हैं, मैं भी चमका
हाँ हाँ, वन ऑफ द बेस्ट नहीं, दी बेस्ट। इतनी बड़ी आर एन डी टीम है हमारी, कई लोगों के इंस्टीट्यूट में इतने टीचर नहीं होते जितने हमारे आर एन डी में है, ठीक है।
एक बार जोरदार तालियाँ।
हाँ, रिसर्च
हाँ, मतलब जो ये मॉड्यूल आपके लिए बना है ना, ये मॉड्यूल सिर्फ ऐसा नहीं है कि कुछ सवालों पे टिक कर दिया गया और उनको छाप दिया गया, ऐसा नहीं है भाई। बहुत इसमें बोलते इनपुट लगी है, टीचर्स दिन रात काम कर रहे हैं, एक एक आंसर को वेरीफाई करा जा रहा है, क्रॉस वेरीफाई किया जा रहा है, आपके लिए कौन सा रिलेवेंट है। और जैसे पैटर्न अभी देखते हुए jee mains का, jee एडवांस का, वो सारा मतलब इन जो बोलते हैं ना, ये पूरा का पूरा अपने आप में पूरा कंप्लीट है।
बिल्कुल बिल्कुल,
सफिशिएंट वाली जो तुम्हारी नीड होती है वो यहाँ पर आकर पूरी खत्म हो जाएगी। और दूसरा, और ऑल जैसे आपने बोला ऑल थैंक्स टू यू, क्योंकि जब पहली साल या कुछ मॉड्यूल आए थे स्टडी मटेरियल में थोड़ी बहुत गड़बड़ी थी, तुम लोगों ने बताना स्टार्ट किया कि सर मजा नहीं आ रहा है। अब एक बार आप मॉड्यूल देखिए, अब आपको मजा बहुत ज्यादा ही आ जाएगा, ठीक है। और दूसरा एक और सिंपल सी बात बोलूँगा, बच्चे क्या मॉड्यूल ले लेते हैं तो वो सोचते हैं कि इसमें चार एक्सरसाइज है तो मुझे चैप्टर के साथ चारों निपटानी है। नहीं भाई, आपका पेपर jee एडवांस बहुत देर बाद में होगा, तो आप कोशिश कीजिए कि पहली एक्सरसाइज और पीवाईक्यू वाली एक्सरसाइज आप चैप्टर के साथ खत्म करें, उसके बाद बाद संडे वाले दिन आप टाइम निकालते हुए एक आधी एक्सरसाइज और पकड़ लो, और जो आपकी jee एडवांस वाली एक्सरसाइज है उसको आप आफ्टर सेकंड अटेम्प्ट या आफ्टर फर्स्ट अटेम्प्ट भी कर सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि अब बच्चे यही बोलेंगे कि सर मॉड्यूल में सवाल बहुत है क्योंकि सवाल इसमें पेट भर के डाले गए हैं। तुम सोचो कि पहला चैप्टर सर ने तो खत्म करवा दिया, मेरे को अब ये 500 सवाल सॉल्व करने हैं। नहीं, उसको टुकड़ों में बांट देना है, पहली एक्सरसाइज, चौथी एक्सरसाइज, उसके बाद में फिर जब एडवांस आएगा तो सेकंड एक्सरसाइज की बातें करेंगे, ठीक है।
नहीं नहीं बिल्कुल, क्योंकि कई सारे ऐसे क्वेश्चंस भी होते हैं जो कि फिजिकल केमिस्ट्री के फर्स्ट चैप्टर से फिजिकल केमिस्ट्री के थर्ड चैप्टर का रिलेशन होगा, तो वो क्वेश्चन आपको तभी करना पड़ेगा जब आपका एक बार सिलेबस क्या हो जाए कंप्लीट। और आई थिंक वो हमारे लेवल टू में है, लेवल टू में है, तो लेवल टू के क्वेश्चंस जो आप जब आप करें, सिलेबस एक बार खत्म हो जाए, फर्स्ट शिफ्ट आप दे दे तब करें।
हाँ, लेवल टू में,
और जैसा कि सर ने बोला, मैं फिर उसी बात को रिपीट करना चाहता हूं, लेवल वन और पीवाई क्यू जैसे ही आपका चैप्टर खत्म हो आपको वो करने ही करने हैं। लेवल टू करिए आपका सिलेबस कंप्लीशन होने के बाद, ठीक है।
या फिर आपको टाइम मिलता है, सबकी अब अलग-अलग नीड है, आप टाइम मिले आपको संडे को फ्री हो, निपटा दो, कोई दिक्कत नहीं है।
हाँ, टाइम मिलता है, हाँ, हाँ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और इसमें डिटेल थ्योरी है, ट्रेन योर ब्रेन है, कॉन्सेप्ट क्वेश्चन एप्लीकेशन है, मतलब जब आप थ्योरी के साथ जाओगे तो कुछ कुछ क्वेश्चंस आएँगे जो आपको फटाफट उसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। उस
jee एडवांस के प्रॉब्लम है।
हाँ, solve miscellaneous example and topic wise exercise है। जब आप एक्सरसाइज में जाओगे ना तो उसमें अपने आप सेग्रीगेशन किया हुआ है, अपने आप उसमें सेग्रीगेशन किया हुआ है। मेरे ख्याल से एक आधा मॉड्यूल यहाँ पे पड़ा होगा, नहीं है, चलो कोई नहीं, टेंथ।
यहाँ पे तो सर मेरे ख्याल से दसवीं के हैं।
अच्छा, इसमें अब एक नया जो हमने चीज ऐड की है, that is board level problems भी करवा दी है भैया। एक एक्सरसाइज ऐसी होगी जो उस, अ, जो पुराने जितने भी अब तक बोर्ड के एग्जाम हो चुके हैं वहीं से सवाल उठाकर जो मोस्ट रिपीटेड है वो डाल दिए गए हैं आपके लिए मोस्ट रिलेवेंट।
हम्म, हम्म,
तो चैप्टर खत्म होने के बाद में कुछ बच्चों को बोर्ड की भी टेंशन होती है, होनी लाजमी भी है क्योंकि आप इस साल बोर्ड्स देने वाले हो, तो आप वो वाली अपनी एक्सरसाइज कंप्लीट करो तो एक फर्स्ट लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस आप में आ जाएगा कि हाँ भाई मैंने बोर्ड की तैयारी भी साथ साथ में करता जा रहा हूँ।
हाँ, हम्म। और सीबीएसई बोर्ड में तो 80 टू 85% क्वेश्चन पुराने ही रिपीट होते हैं।
पुराने पुराने हंड्रेड परसेंट पुराने जिस पे लिख देंगे ना बोले ये आएगा वही आएगा, सेटिंग है। <laughs> jee mains और jee एडवांस के एमसीक्यू, मतलब जितने भी टाइप jee mains में सिंगल करेक्ट और इंटीजर टाइप सवाल चलते हैं तो उसकी पूरी एक एक्सरसाइज है। jee एडवांस में जिस भी वैरायटी के सवाल एग्जिस्ट करते हैं, मल्टीपल करेक्ट, पैराग्राफ, फिर उसमें भी न्यूमेरिकल टाइप और मैच दी कॉलम, जितने भी होते हैं वो सारे उसमें डाले गए हैं, ठीक है। और ये क्या है sir, diverse question types including match the column, हाँ ये जो मैंने अभी बताया, स्टेटमेंट बेस्ड, जो भी, जो भी, जो भी वैरायटी एग्जिस्ट करती है वो सारी की सारी आपके लिए इसमें पुट की गई है।
हम्म। और सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन jee में जितने भी पूछे गए वो सारे तुमको विद सॉल्यूशन मिल जाएँगे।
हाँ हाँ बिल्कुल, इसमें पीवाईक्यूज वाली एक्सरसाइज भी है, तो जो आपको पीवाईक्यू की नीड होती है वो भी यहाँ पे आपकी कंप्लीट हो जाएगी।
तो भाई lakshya jee 2025 में मेरे ख्याल से कोई डाउट नहीं होगा, एकदम अलग से हमने ओपी टीम बना के दी है आपको। अब बात करते हैं neet की, है ना। 4800 इसका भी प्राइस है for the complete year. Lakshya NEET के साथ भी आपको अर्जुना के दोनों वर्जन मिल जाएँगे, 1.2, 2.2 अर्जुना neet के, ठीक है, लास्ट ईयर के। अब क्या क्या यहाँ पे भी क्लास स्टार्ट डेट 1 अप्रैल है, 30 नवंबर है, सेम अभी जो मैंने सब बताया वही है, है ना। यहाँ पे भी आपकी 5 दिन क्लास रहेगी शुरू में और 2 क्लास पर डे चलेगी, 1 आवर 45 मिनट की क्लास होने वाली है, ठीक। मोड ऑफ लेक्चर क्या होगा, सारी क्लासेस आपकी लाइव होगी, लाइव इंटरेक्शन होगा, क्लासेस में पोल किए कराए जाएँगे, क्लासेस में आपके डाउट्स भी लिए जाएँगे, तो आपको बहुत मजा आने वाला है, है ना। क्योंकि क्लास में क्या होता है ना, एकदम कॉम्पिटिटिव माहौल बन जाता है, हर एक क्वेश्चन के बाद पोल कराएँगे टीचर, तो पता लगेगा कौन जवाब दे रहा है, कौन जल्दी जवाब दे रहा है, मैं कितना पीछे रह रहा हूँ, तो वो सारी चीजें आपको पूरी वाइब मिलने वाली है बैच के अंदर। इसके बाद मैं बात करूँ तो क्या-क्या स्पेशल फीचर है, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे, जो भी टीचर बोर्ड पे लिखेगा उनके सारे नोट्स आपको अवेलेबल करा दिए जाएँगे, पर खुद के नोट्स बनाना, खुद के नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। विपिन सर, नोट्स के अराउंड एक बार बच्चों को गाइड कर दो आप।
जी सर। सर, अ, नोट्स बच्चे अगर खुद से बनाए तो बेस्ट है। तो हम पर्सनली तो यही रेकमेंड करते हैं कि जब हम क्लास ले रहे हों उसी टाइम पे आप लोग नोट्स बनाते रहें साथ साथ। एंड इनकेस अगर कोई सप्लीमेंटेशन होती है, I call it supplementation technique, कि जब आप कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, बिकॉज ऐसी कोई नोटबुक बनी नहीं है सर जिसमें हर क्वेश्चन का जवाब हो, तो जब भी आप कुछ नया सॉल्व करते हैं, let's say if you are giving a test series और यू आर सॉल्विंग PYQs या कोई नया पॉइंट आपको मिला कहीं से भी, you just need to supplement that in your notes, जिससे आपके नोट्स जो हैं वो एक फुल प्रूफ रिसोर्स बन जाए फॉर लास्ट शॉट।
हम्म,
जब आप एक्चुअल में neet एग्जाम में घुस रहे हो उस टाइम तक आपके जो नोट्स हैं वो रामबाण बन चुके हों।
हम्म,
तो जहाँ से भी कोई भी कंटेंट मिले उसको एक स्ट्रीमलाइंड फॉर्मेट में, बहुत हैपहजार्ड ना हो, और एज इट इज किताब नहीं उतारनी होती नोट्स में, because that doesn't solve any problem. कि अगर 500 पेज की किताब है और 500 पेज की आपके नोट्स हैं तो you are not solving any problem either.
तो उसको बहुत छोटा बनाइए, क्रिस्प बनाइए, जिससे आप उसको 10 टाइम्स 20 टाइम्स रिवाइज कर सके बिफोर योर एग्जाम।
हाँ, एकदम वो वाली कॉपी तो एकदम ऐसी हो जानी चाहिए बार बार खुल खुल के कि एकदम ख-, खराब हालत में हो जानी चाहिए आखिरी तक जाता।
करेक्ट सर, जैसे आज हम रंग बिरंगे हो रखे हैं सर, ऐसा सेम टू सेम रंग बिरंगा अपने नोटबुक्स को बनाइए, 3-4 बार अलग अलग फॉर्मेट में पढ़िए, एक बार पेंसिल से, पेन से, हाईलाइटर से, और जब आप एग्जाम में जा रहे हो तो सिर्फ हाईलाइटेड पॉइंट्स को पढ़ें।
हाँ,
So you need to shorten it up, और जितना स्मार्टली कर पाओगे उतना आपके लिए फिर लास्ट शॉट में बेटर रहेगा सर।
है ना, क्योंकि बार बार लेक्चर नहीं देख पाओगे, नोट्स को तो आपको करना ही करना है, ठीक। नोट्स अच्छे से बनाना, साथ में आपको गाइड करेंगे, है ना, किस, किस तरीके से नोट्स लिखना है, टाइम भी मिलेगा, क्लास में ही आपके नोट्स बन जाएँगे। डीपीपी आपको मिलेगी, इसमें भी with their video solution, peer to peer doubt solving है। देखो डाउट किसी भी तरह का कुछ रहेगा नहीं, है ना, आपको पूछना है, अलग-अलग तरीके से आप अपने डाउट पूछ सकते हो, अकेडमिक नॉन अकेडमिक डाउट आप एआई गुरु के थ्रू भी पूछ सकते हो। स्मार्ट डाउट इंजन बना दिया है pw का, जहां पे लेक्चर के डाउट्स, लेक्चर स्पेसिफिक डाउट, किसी एक स्लाइड में कोई बात समझ में नहीं आई तो आप वो डाउट इंजन पे जाकर पूछ सकते हो। तो डाउट को सॉल्व करने का इस बार बहुत, अ, बढ़िया टेक ने सॉल्व करके दिया है कि यार बच्चों के डाउट अपन जितनी जल्दी सॉल्व कर पाएंगे तो आपको बहुत मजा आने वाला है, इंस्टेंटेनियस आपको रिप्लाई मिलेंगे, है ना। साथ में बच्चों आपको रिवीजन क्लासेस भी मिलेगी, जैसे ही आपका सिलेबस कंप्लीट होता है आपके शेड्यूल्ड फॉर्म में टेस्ट होंगे, जैसे jee में मैंने बताया था हर 21 दिन में आपका यहाँ पे भी टेस्ट होगा, ठीक। चलिए अब फैकल्टीज के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले फिजिक्स, तो एम आर सर ओपी आपको पढ़ाएंगे। <laughs> माला।
नमस्कार सभी बच्चों को। आ, सबसे पहले तो 11th में मैंने नहीं पढ़ाया है बच्चों को, तो जब आप आओगे तो थोड़ा सा आपको दिक्कत होगी, जो जेन्युइन बात है, हाँ दिक्कत होगी, क्योंकि थोड़ा अलग होता है हर टीचर के पढ़ाने का तरीका और टेम्परामेंट। तो स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि ये पागल मास्टर है, कैसे पढ़ा रहा है, अजीब सा हैंड राइटिंग गंदा है, लिखता गंदा है, बोलता खराब है, तो सब खराबी दिखेगी आपको एक दो क्लास में। धीरे धीरे थोड़ा सा समझ आएगा कि हाँ ठीक ही बोल रहा है, <laughs> समझ जाएंगे, तो झेलना सीख जाओगे। और, आ, वही है ना कि देखो जब दवाई तबीयत ख-, ठीक करती है तो करवी तो लगती है थोड़ा, तो करवा लगेगा आपको, और बहुत करवा लगेगा, कई बार बुरा भी लगेगा, तो इसमें कुछ कर नहीं सकते हो। अगर सिलेक्शन चाहिए तो पढ़ना पड़ेगा। और ये पांचवा लक्ष्य बैच है और मैं पांचवें लक्ष्य बैच में पढ़ा रहा हूँ। पहले बैच में जब अलख सर पढ़ाए थे तो उसमें दो चैप्टर मैंने पढ़ाया था, लास्ट में दो चैप्टर मैंने पहले लक्ष्य में पढ़ाया था, और दूसरे लक्ष्य में मैंने आधा पढ़ाया था, और ये तीसरा लक्ष्य मैं पूरा पढ़ाऊंगा। तो और, अ, जितने भी रिजल्ट्स आए हैं बच्चों के पीछे में, हाँ?
हम्म,
तीसरा लक्ष्य पूरा पढ़ाऊंगा और पहले दो लक्ष्य में थोड़े थोड़े पढ़ाए थे।
तीन लक्ष्य पूरे होने वाले हैं आपके इसके साथ।
हाँ, तीन लक्ष्य कंप्लीट होने वाले। <laughs>
क्या?
तो,
भाव वही है।
हम्म,
तो बेटा ऐसा है कि मेहनत करना पड़ेगा बहुत ज़्यादा, और हर टाइम आप लास्ट में बोलोगे छुट्टी दे दो, छुट्टी दे दो। मैं जितने भी बैचेस अभी तक पढ़ाए हैं, जितने भी यकीन पढ़ाए, लक्ष्य पढ़ाए, टाइम पे कभी छोड़ा नहीं है, है ना। तो 10-15 मिनट हमेशा एक्स्ट्रा ही लगता है, क्योंकि कंटेंट अगर पढ़ना है तो मेहनत करना पड़ेगा। तो पीछे वाले जिनकी मेरी बात क्लास होती है वो टीचर्स गाली बहुत देते हैं, तो <laughs> कोई बात नहीं।
फिर मैं सॉरी बोल भी देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो मेहनत करना पड़ेगा और जब आप लेक्चर अटेंड करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ यार दिक्कत हो रही है। कंटेंट देखो बहुत आसान नहीं लगेगा, बहुत आसान नहीं लगेगा, आपको एक दो महीने तक मेहनत करना पड़ेगा। धीरे धीरे आपसे जब सवाल सॉल्व होने लगेंगे ना किताब के, तब आपको समझ में आएगा कि हाँ आपने मेहनत किया है। ऐसा नहीं अगर आप क्लास में बैठ रहे हो, क्लास में सिर्फ आपको मजे आ रहे हैं, तो बाद में जब मॉड्यूल सॉल्व करने जाओगे और एक neet में बैठोगे तब आप समझ में आएगा कि यार पेन दिक्कत ज्यादा है, ज्यादा मजे ले लिए। तो क्लास में मजे भी आएंगे, फन भी होगा और पेन भी होगा। सवाल दो चार आपसे सॉल्व नहीं भी होंगे तो वही सीखने के लिए आप क्लास में आ रहे हो। तो लर्निंग एटीट्यूड के साथ आना और सीखने के पॉइंट ऑफ व्यू से आना है ना, सिखाने के पॉइंट ऑफ व्यू से मत आना। <laughs> ज्यादा सजेशन मत देना, सीख चुका मैं, मुझे जितना सीखना है अब मैं सिखाऊंगा तुम्हें, तो सीखने के हिसाब से आना, ठीक है।
हाँ।
बस जान दो क्लास का गुंडा एक ही है, तो ध्यान से थोड़ा सा।
<laughs> तो भाई बहुत मजा आने वाला है, सर की क्लास का भी वेट करोगे तुम।
<laughs> तो और
Author of two books, Physics Made Easy and NCERT Punch.
हाँ, ये दो किताबें लिखी हैं पिछले तीन चार साल में, वो आप देख सकते हो। और लास्ट ईयर का ये रिजल्ट है, सिर्फ top six student in top hundred. Top hundred में छह बच्चे आ, अपने बैच से पढ़े थे, अर्जुना से, सॉरी लक्ष्य से और यकीन से, लक्ष्य और यकीन से।
लक्ष्य से और यकीन से।
ठीक है, मजा आएगा क्लास में, बहुत पढ़ाऊंगा। और इस बार मैं कंटेंट अपडेट भी करने वाला हूँ तीन साल से। हाँ, अपडेट इसलिए करने वाला हूँ कि देखो यार, पता है प्रॉब्लम क्या होता है, हर बच्चे के पास हर टेलीग्राम पे सारे नोट्स मिल रहे हैं, तो बच्चा पहले से नोट्स लेके बैठता है, आंसर देख के आता है, हाँ, आंसर देख के आते हैं। तो इस बार क्या है कि सिक्सटी सेवेंटी परसेंट क्वेश्चंस मैं नए लिखूंगा जो किसी भी किताब में आपको कहीं नहीं मिलेगा और कहीं गूगल पे कहीं नहीं मिलेगा, देख लेना। और उत्थान सीरीज में मैं करा भी रहा हूं, जाके देख सकते हो। हर एक सवाल, मतलब जितने सौ सवाल अगर मैंने कराए हैं क्लास में तो पचास सवाल नए लिखे हैं, नए मतलब गूगल पे एक वर्ड नहीं मिलेगा आपको। तो मेहनत करते हैं बेटा, आपके पीछे भी करेंगे और आपको भी पैरेलली मेहनत करना पड़ेगा अगर रिजल्ट चाहिए अच्छा तो। Thank you.
चलिए बढ़ते हैं आगे। फिजिकल केमिस्ट्री सुधांशु सर लेंगे। अगेन भाई खतरनाक तरीके से पढ़ाएंगे, है ना।
Thank you.
अर्जुना में कुछ बच्चे पढ़कर आ रहे होंगे सर से, है ना। जो नए बच्चे हैं उनको मैं बता दूं, फिजिकल केमिस्ट्री बहुत आसान बन जाएगी, छोटी सी होती है 12th की, पर वो भी बहुत आसान बन जाएगी।
हाँ, और इलेवेंथ की टेंशन नहीं लेनी है, सर ने भी बोला अभी और हमारे बड़े सारे टीचर्स यहाँ पे बोल रहे हैं, बस इलेवेंथ की ज़्यादा टेंशन मत लो। बस अभी अमित सर ने बहुत अच्छी लाइन बोली थी कि भाई कंसिस्टेंट रहो। हम सब लोग जब स्टार्ट होता है ना कोई बैच तो डे वन पे बहुत भीड़ रहती है, ऐसा लगता है कि बस आज ही फोड़ेंगे। जैसे अभी बहुत सारे बच्चे तीन क्लास ले लो, दो क्लास ले लो, बट जैसे ही एक हफ्ता बीतेगा फिर वो बैकलॉग आएगा। एक दिन आप एक गलती कर दोगे कि यार आज दोस्त का बर्थडे मना लेते, और उसके बाद जो शुरुआत होती है वहीं से होती है, एक फ़ोन कॉल से शुरुआत हो जाती है। मैं अभी वो देख रहा था सर, एक इस साल जो फीचर ऐड हुआ है pw स्कॉलर, मुझे बहुत अच्छा लगा कि भाई जो जेन्युइनली जो बच्चे लगातार क्लास में आ रहे हैं, इस बार pw और मतलब अलख सर का जो विजन है कि भाई जो बच्चा डेली, ऐसा नहीं कि उसको मार्क्स ज़्यादा चाहिए, बस वो डेली आना चाहिए, डीपी सॉल्व करना चाहिए, टेस्ट अटेम्प्ट करना चाहिए, उन बच्चों को बहुत सारी चीज़ें फ्री एक्सेस होने वाली है। तो इनडायरेक्ट में हम यही कहना चाहते हैं जो ऑनलाइन में डेविएट होते हैं बेटा, ये एक फोर्टी फाइव डेज पे शायद अपने आप को
अपने आप आपको नाम के आगे आपको टिक लगा हुआ मिल जाएगा। कभी आप ईमानदारी से मेहनत कर रहे हो इस बैच के साथ, है ना। ईमानदारी से मेहनत क्यों? क्योंकि आपकी ना हर एक चीज को ट्रैक करेंगे। मतलब आप जब आते हो ऐप पे तो हमको पता लग जाता है कि आप आए हो, है ना। आपने कितनी देर लेक्चर देखा वो भी हमको पता लग जाता है, आपने कितनी डीपीपी के सवाल करे वो भी हमको पता लग जाता है, आपने टेस्ट कितने मिस किए, कितने टेस्ट के क्वेश्चन सही किए गलत किए, वो सब हमको पता लग जाता है। तो वो सारा डेटा को जब देखा जाएगा और जो बच्चा एकदम जो कहते हैं ना संघर्ष, अ, के साथ एकदम मेहनत करना चाहता है कि भाई मैं लग कर मेहनत करूंगा, आप बस मुझे गाइडेंस दो, वो बच्चे को pw स्कॉलर मिलेगा और स्कॉलर के साथ तो फिर आपके पास पूरी बैच इन्फिनिटी के सारे फीचर आ जाएंगे।
तो बेटा ये एक बहुत बड़ा रिवार्ड है कंसिस्टेंट रहने का, बोलते हैं ना शॉर्ट टर्म रिवार्ड है। ऐसे बड़ा रिवार्ड तो अगले साल है ही है। जो बच्चे अर्जुना से पढ़ रहे हैं, मैं सर पिछले साल ही बोल रहा था भैया उस बैच से इस साल मतलब अभी 24 रैंक आई हमारी लक्ष्य अर्जुना मिला के, अगले साल मतलब हम लोग सब लोग चाहते हैं सर सिंगल डिजिट रैंक आए और भगवान करे यार फर्स्ट रैंक आए अपने पास, ठीक है।
इस साल ही आएगी सर।
हाँ मैंने 2025 वालों से तो खासकर बोल रखा है और आएगी भी सर, अभी स्टार्ट हो जाएंगे, सबके सब लेके आएंगे, क्योंकि सारे टीचर्स, मैं सच बताऊं, अ, मैं बहुत प्राउड फील करता हूँ यार, इतने कम पैसे पे और इतने अच्छी टीम ये शायद ही किसी प्लेटफॉर्म पे मिल पाए भाई।
<laughs>
जितने टीचर्स हैं, ऐसा नहीं कि हाँ भाई सारे के सारे टीचर्स अपनी जी जान लगा के पढ़ाने वाले, हम सब लोग आपस में यही डिस्कस कर रहे हैं कि हाँ इस बार और कैसे, जैसे अभी सोचो ना एम आर सर अपने बोल रहे कंटेंट और अच्छा करूंगा, सोचो कि हर एक आदमी आराम से रिलैक्स बैठ सकता है, लेकिन हर एक टीचर सोच रहा है नहीं यार इस बार और अच्छा, इस बार और अच्छा। तो भैया तुम्हारे अंदर भी यही होना चाहिए। इलेवेंथ जैसा भी गया, जिस तरह से भी गया, इलेवेंथ संभालने की चीज होती है। सच बताऊं इलेवेंथ संभाल ली तुमने, ट्वेल्थ में आ गए ना, अब बस दौड़ना शुरू कर दो, हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया कि साइंस लेना है, ठीक है, हाँ ये ईयर वन आ गया भाई, ठीक है, हाँ हाँ। <laughs> तो अपने पास इलेवेंथ संभाल लो, इलेवेंथ संभाल लिया है, कोई टेंशन नहीं। और रिवीजन की भी टेंशन मत लेना, जो ट्वेल्थ स्टार्ट होगी हम लोग सॉल्यूशन से स्टार्ट करेंगे और बहुत ही बेसिक से स्टार्ट होगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इलेवेंथ में कितना आता है नहीं आता है। और जैसे ही कोई इलेवेंथ का टॉपिक आएगा हम लोग फटाफट उसमें आपको वहीं पर समझा देंगे। बस अच्छे मन से और कंसिस्टेंटली होके आ जाओ, बस इतनी ही गुजारिश है, ठीक है ना। कोशिश करना भाई अगले साल neet 1 रैंक, मतलब यहाँ पे खड़े होके हम लोग बुला रहे हो, चिल्ला रहे हो कि हाँ भाई हम लोग लेके आए रैंक 1, ठीक है।
देखो अभी तुमको ना 2024 का जब neet रिजल्ट सेलिब्रेट होगा, jee रिजल्ट सेलिब्रेट होगा, तुमको दिख जाएगा lakshya neet और lakshya jee के कितने बच्चे वहां पे खड़े होंगे, है ना। तो वो, अ, वहां पे हर साल बच्चे बढ़ते जा रहे हैं, lakshya jee lakshya neet के रिजल्ट हर साल बढ़ते चले जा रहे हैं और हर, हर साल जो रैंक है वो डबल डिजिट रैंक तक पहुंचे हैं।
अरे एनटीए वाले परेशान हो गए हैं सर, हमने कंपटीशन बढ़ा रखा है। <laughs>
<laughs> हाँ, मतलब, अ, इस बार neet के एस्पायरेंट्स का बढ़ने का भी मेन रीजन है pw, क्योंकि pw के बैचेस में बच्चे बहुत सारे पढ़ रहे हैं, है ना।
हाँ सर,
तो हमने उन बच्चों को तैयारी, अ, शुरू करा दी है जो बच्चे सोच भी नहीं रहे थे कि हमको डॉक्टर बनना है, है ना। वो बच्चे अब आ चुके हैं मैदान में और वो बच्चे मतलब भाई वो पढ़ाई भी करते हैं, काम भी करते हैं, उसके बाद भी सब कुछ मैनेज करके गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज पहुंच जाते हैं। Umar is one of the example, है ना। आपने उमर का इंटरव्यू देखा होगा अलख सर के साथ, तो उसकी कहानी आप देखोगे तो आपको लगेगा यार मेरी लाइफ तो बहुत ईजी है, है ना, मेरे को तो केवल पढ़ना है। वो अपनी पूरी जर्नी में वो पढ़ाई भी कर रहा है, तीन चार घंटे वो सो रहा है, बाकी टाइम काम कर रहा है, अपनी फैमिली को भी केटर कर रहा है और उसके बाद गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जाकर पढ़ भी रहा है, है ना। तो उस तरह की मेहनत आपको करनी है। देखो आपको इतनी तो नहीं, पर आपने उसका फिफ्टी परसेंट भी मेहनत कर लिया ना, आप पहुंच जाओ। ठीक, चलो
नहीं सर बहुत बढ़िया। एक बार आ, आ, इसके बाद हाँ अरे sir Pankaj यहाँ हाँ no need of introduction Pankaj sir के बारे में सब बच्चे पोपो मामा जानते हैं, ठीक है ना, और बहुत ही मतलब फेवरेट, सब बच्चों के बहुत ही फेवरेट।
ऑर्गेनिक पंकज सर के बारे में need no introduction actually.
और 12th में तो ऑर्गेनिक का वेटेज भी काफी होता है, ठीक है ना, तो 12th में मेनली भाई ऑर्गेनिक ही करनी है।
हम्म
और इसमें भी फिर से इलेवेंथ के ऑर्गेनिक आए, बहुत ज्यादा, जैसे बहुत ज्यादा टेंशन नहीं लो, उसमें ब्रिज कोर्स आ जाएगा आपके पास।
हम्म इलेवन की ऑर्गेनिक के चैप्टर आपको मतलब पहले ही करा दिए जाएंगे जब 12th की ऑर्गेनिक शुरू होगी।
हाँ,
लास्ट ईयर भी कराया था लक्ष्य में, इस साल भी इलेवन के वो तीनों चारों चैप्टर जो है आईयूपीएसी, आइसोमेरिज्म, जीओसी, हाइड्रोकार्बन वो पढ़ा दिए जाएंगे, उसके बाद 12th की ऑर्गेनिक शुरू होगी।
और मतलब सर का पढ़ाने का तरीका क्या ही बताया जाए भाई, जैसे अभी बहुत सा-, हाँ, बहुत सारे <laughs> बहुत सारे बैचेस में और बहुत ही अच्छा, मतलब इन लोगों के बारे में जैसे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री मैं सच बोल रहा हूँ कि जैसे सर का एक, मैं अभी मेडी जी का नोट्स भी देख रहा था, मैंने कहा यार बहुत ही अच्छा बना रखा है। तो सारी चीजें ना भाई बैच में मिल जाएंगे, बस तुम्हें बस सर लोगों की बात माननी है, चाहे वो पंकज सर हो चाहे कोई भी टीचर यहाँ इस प्लेटफॉर्म पे इस टी शर्ट में खड़ा के बता रहा है, उसकी बात मानो। सच कह रहा हूँ भाई, सिलेक्शन लेके जाओगे। क्या आप केमिस्ट्री पढ़ाओगे?
देखो पढ़ाई करना बात कुछ मत मानना, देखो ऐसे लोगों की बात नहीं मानना है, गलत बात है, पढ़ाई करो, अच्छा पढ़ाते हैं, कंटेंट अच्छा पढ़ाते हैं, बाकी कोई बात मत मानना, ठीक है?
अरे हाँ,
Thank you.
क्या मतलब पढ़ा क्या?
रगड़ने वाला
हाँ देख रहे हो,
नहीं नहीं नहीं, रगड़ा नहीं जाएगा, कोई बात नहीं मानना, सिर्फ पढ़ाई से मतलब रखो। अच्छा पढ़ाते हैं, अच्छे टीचर है, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं ना।
हाँ नहीं
देखा इनको मैंने, अ, पंकज सर के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। मैं और पंकज सर कोटा में पढ़ाए हैं बहुत लंबे समय से, 2017 से 20 तक कोटा में पढ़ा है और उसके बाद pw में साथ पढ़ा रहे हैं। और ध-, धन्यवाद पंकज सर को, पंकज सर की वजह से ही मैं pw आ पाया <laughs> और वो मेरे वजह से आ पाया।
तो ऑर्गेनिक नहीं सीख पाए।
Thank you.
चलिए बढ़ते हैं आगे। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री मोहित सर, भाई again a legendary teacher from Kota. Inorganic chemistry बहुत बढ़िया तरीके से आपको पढ़ाएंगे, है ना। और भाई सर की टीचिंग में भी अलग ही जादू है, है ना। जो बच्चे सर से पढ़ते हैं वो जानते हैं कि किस लेवल की आपको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री मिलने वाली है इस बैच में। देखो यार अलख सर जितनी बेस्ट टीम आपके लिए बना सकते थे ना, उन्होंने बना के दे दी है। अब आपको मेहनत करनी है यहाँ से, है ना। ब्लाइंड योर मतलब फॉलो योर टीचर ब्लाइंडली। आप बस इन पे भरोसा करना, इन्होंने पहुंचाया है बच्चों को अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेजेस में, है ना, तो आपको भी पहुंचा देंगे। आप बस हाँ
सर भी हमारे साथ कोटा में पढ़ा रहे थे। <laughs> जानकारी, एक जानकारी और है, एमडी सर भी 2017 टू 20 हम, अ, कोटा में पढ़ाया था और उसके बाद हम लोग pw में पढ़ा रहे हैं उसी समय से। तो बहुत अच्छे टीचर हैं इनऑर्गेनिक के और इनके नोट्स पढ़ लो। नोट्स देखो, इनऑर्गेनिक के नोट्स ही नहीं, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बोटनी, जूलॉजी, विपिन सर के नोट्स पढ़ लो, समाप्ति मैम के नोट्स पढ़ लो, neet में पेपर देने जाओगे ना तो तुमको याद आएगा कि ये मैम ने क्लास में बताया था, ये सर ने डीपीपी में दिया था, ये प्रैक्टिस सेशन में कराया था। हर सवाल, मतलब 45 सवाल नहीं, हर सब्जेक्ट में 50-50 सवाल तुमको नोट से दिखेंगे, लिख लो।
और पेपर के डिस्कशन में तो आप बताते भी हो।
हाँ, पेपर के डिस्कशन में हम दिखाते हैं। और ऐसा नहीं है, मैं तो कहता हूँ छोड़ एनटीए छोड़, किसी से भी पेपर बनवा ले, नोट से बाहर नहीं आएगा। किसी से भी बनवा लो, कहीं भी इंडिया में कहीं से भी बैठ के बोलो कि पेपर बनाना है, फुल लेंथ पेपर बनाना है, नोट से बाहर पेपर कोई बना के दिखा दे, इतना पढ़ाते हैं हम।
यार एनटीए वाले बेचारे वीडियो देख रहे हैं, बुरा मान
नहीं नहीं, कोई भी देख ले ना, मैं तो कह रहा हूँ कोई भी देख ले, एनटीए तो छोड़ो, नहीं नहीं, कोई भी देख ले, पेपर बाहर से बना ही नहीं सकते हो।
बुरा मान जाएँगे यार।
इतने डिटेल में कंसेप्ट और इतने तरह के सवाल करा देते हैं, इतने वैरायटी के सवाल करा देते हैं। कोई भी किताब उठा के देख लो, 100% आपको उसका एक्सरसाइज, उसका क्वेश्चन मिल जाएगा आपको। इंडिया के किसी भी कोचिंग का टेस्ट सीरीज का पेपर उठा के देख लो, 100% सवाल नोट से मिलेगा आपको। सब टाइम इसीलिए लगता है, टाइम अगर लग रहा है ना, जैसे बहुत सारे बोलते हैं इतना पढ़ा दोगे, हाँ तो पढ़ाते हैं, तुम्हारी हिम्मत है तो आके पढ़ लो, पढ़ाते हैं इतना, कहते इतना पढ़ा दोगे तो सवाल तो आएगा ही, हाँ तो कोई और पढ़ा के दिखा दे फिर, हम इतना पढ़ाते हैं और आएगा सवाल यहीं से, और पढ़ने वाले पढ़ भी जाते हैं, रैंक भी ले आते हैं, और तुम ऐसे ही कूदते रहो।
और पढ़ने वाले पढ़ भी जाते हैं।
धन्यवाद।
यार मोहित सर के बारे में सर ने बताया ना कोटा में, मतलब इनऑर्गेनिक में खासकर, मतलब मोस्टली हम लोगों को लगता है बहुत, मतलब मैंने जो देखा है बहुत रेयर टीचर्स जिनको इनऑर्गेनिक के बच्चे ना, मैं कोटा में देख रहा था pw में, ऑफलाइन में भाई बच्चे कंधे पे उठा के लेके चल रहे हैं। इनऑर्गेनिक के टीचर को इतना ज्यादा रिस्पेक्ट मिलना और बहुत ही ज्यादा बच्चे प्यार करते हैं यार भाई, अलग ही लेवल पे, ठीक है।
हम्म।
मतलब होता है ना कि इनऑर्गेनिक जो एक टाइप से हम लोग बोल देते हैं बोरिंग है बोरिंग है, बहुत सारी कुछ वेब सीरीज देख लेते हैं, बोलते हैं यार इनऑर्गेनिक ऐसा है, नहीं है भाई, एक बार पढ़ के देखना पता चल जाएगा, ठीक है ना। ये इसको इनको इसलिए ऐसे ही नहीं जादूगर बोलते हैं, जादूगर ऑफ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ठीक है ना भाई। तो एक बार पढ़ के देखो और पूरी केमिस्ट्री की टीम आपके सामने है, ठीक है ना।
हम्म।
तो भैया बस आंख बंद करके आ जाइए, आठ तारीख सॉरी एक, एक तारीख से, हाँ एक अप्रैल से, नहीं नहीं <laughs> वो उनका प्रभाव
आठ तारीख है।
एक अप्रैल।
पड़, एक अप्रैल से आ जाइए, सारे टीचर्स मस्त पढ़ाने वाले केमिस्ट्री में तो खासकर, और इलेवेंथ की टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है।
केमिस्ट्री में खास कर मतलब
Physics वाले तुम ज्यादा पढ़ाओगे ना भाई,
देखोगे नहीं कल से यहाँ पे
<laughs>
ज्यादा पढ़ाने वाले हो ना यार, ठीक है। आ जाओ सर, thank you.
चलो बढ़ते हैं आगे। बॉटनी, एक बच्चा कह रहा है ओपी मतलब क्या है? ओपी मतलब ओवर पावर्ड। भाई बहुत पावरफुल टीम बनाई है सर ने, ये पूरी टीम ओवर पावर्ड है। <laughs> चलिए तो भाई विपिन सर के बारे में मैं क्या ही बताऊं, मतलब phenomenal teacher, Arjuna NEET already पढ़ा कर आए, 1.0 में भी पढ़ाया था, 2.0 में भी पढ़ाया था, तो 11 के बच्चे तो ऑलरेडी जिन जो सर से पढ़े हैं और लक्ष्य में आए हैं वो तो जानते हैं, जो नहीं जानते उनको मैं बता दूं कि भाई बॉटनी में full out of full marks आ जाएंगे। कभी आपने एक भी मतलब देखो भाई सर को फॉलो कर लेना, फुल मार्क्स आपके गारंटीड है, है ना।
बिल्कुल सर, यस
सर पीछे वो क्या लिखा हुआ? Author six books.
6 books and 19 research
yes sir,
ओ भाई ये तो बहुत आगे निकल गए।
and review papers.
ये पार्ट आप पार्ट टाइम में पढ़ाते हो या फुल टाइम में पढ़ाते हो ये बताओ, क्योंकि किताब तो इतने लिख दिया आपने।
सर पहले, हाँ पहले पार्ट टाइम पढ़ाता था, फुल टाइम हूँ सर। यस, हाँ पहले पढ़ा, मतलब ग्रेजुएशन सेकंड ईयर में स्टार्ट किया था सर, तो तब से मैं प्रोफेशनली पढ़ा भी रहा हूँ और पढ़ भी रहा हूँ।
अच्छा अच्छा, पहले किताब लिख दिया सारी, अब पढ़ा रहे हो, वाह यार बहुत बढ़िया। अच्छा, मतलब वैसे यंग साइड, मैं जब क्लास में बताता हूँ कि देखो यार इलेवन ट्वेल्थ की फिजिक्स है, इलेवन ट्वेल्थ की बायोलॉजी है, हम लोग बहुत बेसिक बेसिक बात पढ़ाते हैं, लेकिन पहली बार लग रहा है ये गॉड ऑफ बोटनी बोल सकते हो आप अब।
अरे नहीं सर, नहीं सर।
<laughs>
सर मैंने, अ, मैं हमेशा ऑर्गेनिकली बोलता हूँ, मैं कभी कुछ प्रिपेयर नहीं करके आता, लेकिन एक चीज़ मैंने सोची थी कि कभी मुझे ऐसा पेडेस्टल मिलेगा तो मैं ज़रूर बोलूँगा कि आज मैं इंडस्ट्री के इतने ज़्यादा दिग्गज लोगों के साथ अगर सेम बैच में पढ़ा रहा हूँ तो मैं अपने आप को बहुत खुशनसीब और शुक्रगुजार मानता हूँ कि pw ने मुझे अपॉर्चुनिटी दी। तो फर्स्टली थैंक यू सर।
अरे सर
एंड, uh, एक चीज़ ये है कि बच्चों का बहुत ज़्यादा भरोसा है लक्ष्य टीम के ऊपर और इतने सारे ब्रिलियंट टीचर्स के साथ, तो ये एक यू नो, uh, अपॉर्चुनिटी के साथ साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है। एंड मैं सिर्फ एक ही बात कहना चाहूँगा कि I won't let you down. मैं सारे टीचर से प्रॉमिस करता हूँ एंड मैं आप सभी से प्रॉमिस करता हूँ, अगर आप क्लास में आएँगे you will see a different level of content, आपको कुछ अलग दिखाई देगा, आप बॉटनी को पहली बार ऐसे महसूस कर पा रहे होंगे। और मैं सिर्फ अपने शब्द ही आपके सामने रख सकता हूँ। मैं जानता हूँ अभी काफी सारे स्टूडेंट्स हैं जो मुझसे नहीं पढ़े हैं, मैं आपसे सिर्फ एक गुजारिश कर सकता हूँ कि मुझे आपके सिर्फ पाँच छह घंटे चाहिए और डेढ़ डेढ़ घंटे की तीन क्लास में आएँगे तो मुझे नहीं लगता it's a matter of loss. लेकिन हाँ, मैं अपनी पूरी जान लगाऊँगा उन क्लासेस में जिससे कि आई कैन मेक श्योर कि आप मुझसे पूरी साल पढ़ना चाहें। मैं बस यही कहना चाहूँगा sir.
ठीक है।
And, and none of us is gynaecologist, but we will do the best delivery.
अरे
<laughs> ये भी सोच के आया था सर, कहीं से चिपका है, बट
वाह सर, ये तो <laughs> रील कटने वाली बात बोल दी आपने, इस पे रील कटेगी।
थैंक यू सर। हाँ।
जूलॉजी, सपोला आर्मी
Sir Sapola ma'am बोलने वाले थे। <laughs> बस सर बोलने ही वाले थे सपोला मैम।
मैम, भाई मैम के बारे में मैं एक बात बोलना चाहूंगा, क्योंकि मैम pw के साथ बहुत समय से हैं। मैम से ज़्यादा डिसिप्लिन, मैम से ज़्यादा डेडिकेटेड मैंने आज तक किसी को नहीं देखा है। मतलब मैम से ज़्यादा पंचुअल मैंने किसी को नहीं देखा है।
थैंक यू सर।
और मैम जिस लेवल, अ, की मेहनत करती है लेक्चर के पहले, भाई वो अनबिलीवेबल है। और वो मैम मतलब इस बैच में क्यों इतने सालों से पढ़ा रहे, मतलब
और मैंने जैसे एम आर सर ने बोला, मैंने भी इस साल सोचा था कि बिकॉज सपोला आर्मी का बहुत सारा प्यार मिला और बहुत सारा भरोसा है, तो, अ, कंटेंट में और भी ज़्यादा इम्प्रोवाइजेशन और भी ज़्यादा अच्छे अच्छे एनिमेशंस और बहुत सारे क्वेश्चंस हम क्लास में करेंगे। और अगर आप क्लास में बहुत सिंसियरली बेटा पढ़ाई करोगे तो नोट्स के बाहर जेन्युइनली, जेन्युइनली कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। और, अ, इट्स अ लॉन्ग जर्नी। और, अ, बच्चे पूछते हैं अरे मतलब आपका neet एग्जाम हो जाएगा, आप, आपको सक्सेस मिल जाएगी। तो मैं कहती हूँ सक्सेस इज अ जर्नी और ये एक पार्ट है आपके जर्नी का, ये शुरुआत है। और आपको लाइफ में आगे ऐसे ही मेहनत करनी है ऐसे ही डेडिकेशन के साथ में बेटा काम करना है। It's just the beginning. कभी, अ, डिमोटिवेट होते हो, जो कि बहुत ऑब्वियस बात है, हम भी डिमोटिवेट हो जाते हैं कभी-कभी, तो आप इतनी एक टफ जर्नी को शुरू करने वाले हो, आप भी कभी-कभी डिमोटिवेट होगे। आपके साथ में बहुत प्यारे प्यारे जग से न्यारे टीचर्स हैं, आपकी प्यारी प्यारी जग से न्यारी मैम है, तो आपको मोटिवेट ज़रूर करेंगे। लेकिन, अ, मैं कहती हूँ कि जब आप डिमोटिवेट होते हैं तो एक बार अपने पेरेंट्स को ज़रूर देखना। अ, पेरेंट्स का जो स्ट्रगल होता है, पेरेंट्स के जो सेक्रीफाइसेस होते हैं, मुझे लगता है वो सबसे, सबसे बड़ा मोटिवेशन होता है। और, अ, जैसे कि सर ने भी बताया कि हमारे ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं सर जो बहुत टफ सिचुएशन में रह के भी अच्छी रैंक लेके आए हैं, तो अगर वो इतनी टफ सिचुएशन में रह के इतनी अच्छी रैंक लेके आ सकते हैं तो you should not crib, you should not cry कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है।
हाँ।
और आपको तो एक, आप तो एक बहुत अच्छी जगह पे होंगे, मैं ये मानती हूँ, तो आपको रोना धोना नहीं है, आपको मेहनत करनी है।
हम्म।
मेहनत करने से डरना भी नहीं चाहिए। और of course it's not going to be easy, but we are going to make it easy for you. और आपको बेटा बहुत ईमानदारी के साथ में सारी सपोला आर्मी को मेहनत करनी है डे वन के साथ में, डिसिप्लिन के साथ में, and we are going to rock together, that I promise.
तो भाई इससे बेहतरीन टीम lakshya JEE और lakshya NEET की बन नहीं सकती थी, है ना। सबसे बेहतरीन टीम आपके लिए बना के अलख सर ने दे दी है। अब आपको यहाँ से मेहनत करनी है, है ना। जो सारे टीचरों का देखो इतने कॉन्फिडेंस के साथ कैसे करें कि नोट्स में से क्वेश्चन फंसेंगे छपेंगे, क्योंकि भाई इतने सारे बच्चों को पढ़ाया है, है ना, इतने हजारों को, मतलब देखो टीचर हजारों को पढ़ाते हैं, इन्होंने हजारों को डॉक्टर, हजारों को आई आई टी एन बनाया है। तो ये टीम का कॉन्फिडेंस अपने आप में मतलब काबिले तारीफ है। और भाई pw आपका प्लेटफॉर्म है, आप बच्चों ने इस प्लेटफॉर्म को बनाया है, तो जो भरोसा आपको, अ, pw पर है ना, वही भरोसे के साथ आप आना इस बैच में। ये बैच विल मेक श्योर कि भाई तुम्हारी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की सीट पक्की हो जाएगी, आई आई टी की सीट पक्की हो जाएगी, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए, तो मेरे ख्याल से वीकली स्केड्यूल lakshya NEET का भी वैसा ही है, 5 दिन 2 क्लासेस, है ना, 1 आवर 45 मिनट की रहेगी। जैसे एमआर सर ने कहा, एमआर सर की क्लास 2 घंटे की भी हो जाएगी कुछ कुछ दिन, तो डिपेंड होगा, वो तो सारे टीचर ही खींचेंगे, है ना। किसी दिन कोई टॉपिक होगा तो उसको पूरा कंप्लीट करके ही जाएंगे, पर जनरली ये आपका शेड्यूल रहने वाला है। उसके बाद मैं मॉड्यूल के बारे में बताऊं, neet का भी मॉड्यूल बहुत बेहतरीन बनाए हैं, है ना। और भाई जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट की टीम के बारे में सर बात कर रहे थे, बहुत मेहनत की है। और मतलब वो वाली टीम में करीब 100 से ज़्यादा टीचर है, है ना। आपके टीचर जो आपको पढ़ाते हैं वो तो आखिरी में देखते ही है मॉड्यूल कैसा बन के आया है, पर उसके पहले जो रिसर्च वाली टीम है उसमें भी 100 से ज़्यादा टीचर हर एक क्वेश्चन को इस मॉड्यूल में डालने के पहले वो देखते कितना रेलेवेंट वो क्वेश्चन है। तो आपको बिल्कुल, आ, crisp and to the point content इस किताबों में मिलने वाला है। जिन भी बच्चों को लग रहा है कि यार मेरे को कौन सी रेफरेंस बुक neet के लिए फॉलो करनी है, this module is for you, है ना। पर यही वो बच्चे ले जिनको बैच और डीपीपी मतलब लेक्चर और डीपीपी सॉल्व करने के बाद भी वक्त बच रहा है, तब इस बुक को लेना यार, क्योंकि केवल इस बुक को ऐसे मत खरीद लेना, क्योंकि ना आपके पेरेंट्स के जो पैसे हैं वो बहुत वैल्यूबल है, है ना। उनको केवल धूल, ये मॉ-, मॉड्यूल धूल खाए वैसे खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप कभी सॉल्व करोगे इसको तो खरीदना, otherwise no need to buy this book, है ना। बैच के साथ इसकी प्राइस है 2332, ठीक है। और सारी किताबें आपको आ जाएगी जिसमें neet के लेवल के हर तरह के सवाल आपको मिल जाएंगे, है ना। 12th बोर्ड का भी, अ, आपको यहाँ पे कंटेंट मिल जाएगा आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए। और सारी चीज़ें देखो आप देख सकते हो, हर तरह के क्वेश्चन के फॉर्मेट आपको मिल जाएंगे। तो pw की कंटेंट टीम का ऑसम काम है ये। एंड एक बार मैं सारे टीचरों को कहूँगा आ जाइए। That's all from our side, thank you so much Lakshya batch को इतना प्यार देने के लिए। और अब यहाँ से मेहनत करना शुरू करनी है भाई, ठीक है। हो सकता है बीच में एक आप लोगों के लिए एक इवेंट भी रखे, Lakshya JEE versus Lakshya NEET। तो मिलेंगे अपन क्लास शुरू होने के पहले।
मैं बस लास्ट में यही कहना चाहता हूँ, jee हो या neet, तुम्हारी पक्की है जीत, ठीक है।
अरे वाह यार सर,
वाह वाह सर वाह।
क्या लाइन बोली है।
क्या है मतलब गजब।
ये, ये, ये किसी बच्चे ये, ये किसी बच्चे का कमेंट पढ़ा था मैंने, मैं कहा आज चेपेंगे इसे।
वो तो मुझे बता देते, मैं बोल देता।
मचा दिया सर आपने। सर अरे सर बताइए आप क्या कहना चाहते हो?
बस बस सर, मैंने तो बहुत बोल लिया वैसे।
सर ने खाया बहुत है आज इसलिए कम
बोल नहीं पा रहे, बोल
बोल नहीं पा रहे।
मैंने प्यार से बोला, अब तो ये झुंझुन
कितना गुजिया खाया आपने? कितने गुजिया खाया बता दो सबको।
जीरो सारे तो एमआर से चेपे हैं।
हाँ, नहीं नहीं झूठ नहीं, झूठ नहीं, खाने पीने की पूरी व्यवस्था थी बच्चों यहाँ पे, और सर ने कम से
डब्बा डब्बा।
बिहाइंड द सीन्स।
कम 8-10 गुजिया खाए, इसलिए सर बोल रहे कि अभी मैं बोल नहीं पाऊंगा यार।
अभी सब झुंझुना वाले नहीं रहे, अभी लक्ष्य बन चुके हैं।
अच्छा, अ, सर भी हमारे साथ कोटा में पढ़ाते थे जब मैं <laughs> 2017 में <laughs> नहीं नहीं सर, अरे नहीं नहीं कोटा पत्रिका नहीं, पता नहीं ये इंडस्ट्री ना बहुत छोटी लगती है अब, मतलब आप
लगता, लगता है आपका आज कोटा पत्रिका से फोन आया हुआ है। हाँ।
ये बात।
किसी पे भी रख दो, मतलब कोई भी बता दो, वो सबके साथ पढ़ाए हुए अपन।
तो हम ज्वाइन कर रहे थे उस दिन हम लास्ट में
हाँ, जब मैं pw ज्वाइन करने आया था तो सर मिले थे, और उसके एक डेढ़ साल बाद आप खुद आ गए सर, है ना।
हाँ।
अच्छा लगा सर आपको देख के यहाँ पे। और हम कोटा में बैडमिंटन भी खेलते थे सर के साथ बहुत। उसके बाद मैं कंटिन्यू रखा तो मैं पतला हो गया, सर मोटे हो गए।
हाँ मैम आप बताइए।
नहीं बस मिलते हैं बैच के अंदर सर, बैच के अंदर मिलते हैं बस।
हाँ, बैच के अंदर मिलते हैं बेटा, ठीक है। जो भी लोग बाकी बैचेस की ऑफर की जानना चाह रहे हैं ना, प्रयास कब आएगा, तो ये ऐसे इवेंट होते रहने चाहिए ना। सारे आज ही पता करके तो, तो मार्केट में सारी इन्फॉर्मेशन लीक कर देगा। सही आएगा बेटा, सारे बैचेस आएंगे तुम्हारे लिए। और फिर जैसा एमआर सर ने बोला, सजेशन मत दो यार, तीन क्लासेस रखनी है कि दो रखनी है, ये जो कमेंट कर रहा है कि तीन कर दो, तो जितनी क्लासेस हो तुम तो पढ़ना हो ना बस।
तुमको पढ़ना है बस। हाँ बस।
ऐसा तो नहीं तुम्हारे घंटे कम हो रहे हैं। अगर मान लो चार बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक की बात है, तो उसमें हम तीन क्लासेस पढ़ाएं या दो पढ़ाएं, दैट इज आवर कॉल। वो आपके बेनिफिट के हिसाब से आपको देख लिया जाएगा, ठीक है।
नहीं कैसे पढ़ाई क्लास के अंदर भी, क्लास में भी ना कैसे पढ़ाना है, तेज पढ़ाना है, स्लो पढ़ाना है, थ्योरी पढ़ाना है, न्यूमेरिकल कराना है, रिवीजन कराना है, पीवाईक्यू कराना है, क्या कैसे कराना है, हम, हम वो हमारा काम है, वो हम देख लेंगे, तुम्हारा काम है सिर्फ पढ़ना।
ये सब ज्ञान ना दे प्लीज। नहीं नहीं, उस, उसमें पता है दिक्कत क्या है, उसमें सिर्फ चिढ़ मचती है, क्योंकि हम वो मानते, जो कह देता है ना कि अब जैसे तूने कहा तीन, तो अभी तीन तो पक्का नहीं होगी थोड़े दिन तक, तो पहले हो भी जाती, ठीक है, तो वो मत किया करो, ठीक है।
हाँ तो तुम नेता मत बनो, नेता क्लास के टीचर्स हैं, तुम पढ़ाई करो और जब सेलेक्ट हो जाओगे तो तुमको नेता बना देंगे।
हाँ और क्या, आराम से। पर सर एक बच्चा बोल रहा है सर आठ अप्रैल से क्लास चला दो, ये आदमी रोने लग जाएगा, सुना करो, ठीक है, मुश्किल से एक अप्रैल में बनवाया इसको।
हाँ हाँ वो नहीं क्लास, क्लास तो ऐसे 8 अप्रैल से ही होनी चाहिए यार, सेशन में गैप ही नहीं मिलता अभी तो क्लास चल रही है पिछले सेशन का कंप्लीट ही नहीं हुआ।
हाँ नहीं नहीं आप ज-, समझे नहीं,
पांच
सर के साथ हैं सर हम बिल्कुल।
हाँ। अभी संयम सर बाहर चले गए हैं तो ये ये वीडियो नहीं नहीं
हम जेई वाले एक के साथ।
नहीं तो ये क्लास चलो बीच का कर लेते हैं, ना तेरा ना हमारा ना उनका ना
वीडियो काट के एक अप्रैल।
हाँ सब्जी मंडी में।
किसी का, चार तारीख से करते हैं चलो।
पर उनको बता दो बता दो, दो
नहीं नहीं, नहीं कोई कंफ्यूजन कोई कंफ्यूजन ना रखे, एम आर सर मजाक कर रहे हैं अभी, ठीक है।
हाँ।
क्लास जो है फर्स्ट अप्रैल से होगी। अगर कोई बाई चांस चेंज होता है, हाँ,
हम कर तो नहीं रहे।
न? ये रोने लग जाएगा सर अभी रोने लग जाएगा बोले मेरे को।
अगर कोई अगर कोई चेंज होता है, अगर कोई चेंज होता है तो we will let you know for sure, ठीक है। बट अभी के लिए आप यही मान के चलिए कि आप फर्स्ट अप्रैल को चार बजे नहा धो के, है ना, कॉपी पेन के साथ तैयार रहिएगा। मिलते हैं आप सबको lakshya jee और lakshya neet में। आ, एक और एक अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल से, फर्स्ट अप्रैल, हाँ हाँ हाँ, फर्स्ट अप्रैल से,
अलग अलग हाँ एक अप्रैल। और यहाँ पर कोई भी फूल नहीं बनाया जा रहा है ठीक है? फूल गुलदस्ता कुछ नहीं सीधा एक अप्रैल को मिलेंगे फिर मत बोलना कि सर एक क्लास का बैकलॉग हो गया हमारा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए bye bye thank you so much happy Holi.
चलिए, bye bye everyone, happy Holi everyone, happy.